हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, आपका स्वागत है आपके परिवार स्टडी टेक्निक में। दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि अच्छे होंगे और अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे 21 FEB. 2016 में जो आपका पेपर हुआ था दोस्तों, पेपर नंबर फर्स्ट, इसको हम लोग पढ़ेंगे। इसमें से पूरे क्वेश्चन को आज हम लोग इस वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं, 150 क्वेश्चन को। दोस्तों दोस्तों अगर इसका आप इस 2016 के पेपर को PDF आप चाहते हैं तो इसका PDF आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर वहाँ भी नहीं मिलता है तो आप जो है इस जा करके हमारे Telegram channel से आप जुड़ जाएंगे तो वहाँ पर इसका आपको PDF मिल जाएगा। जो लोग इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं दोस्तों, हम आपको ये बताना चाहते हैं कि हमने 2019 के पेपर का डिस्कशन कर लिया है और 2018 के पेपर का डिस्कशन कर लिया है। 2017 में पेपर कोई पेपर नहीं हुआ था दोस्तों, 2017 में कोई पेपर नहीं हुआ था CTET का। इसके बाद अब हम पे जो है डिस्कशन कर रहे हैं जो हमारा 21 FEB. 2016 में जो हमारा CTET का पेपर हुआ था, ठीक। अब हम आज इसका डिस्कशन कर रहे हैं। तो दोस्तों चलो हम लोग शुरू करते हैं, इसको पढ़ते हैं। तो ये आप लोग देख सकते हैं हमारा कौन सा जो है हमारा पुस्तिका संख्या है आई है, देख सकते हैं। तो दोस्तों इसमें एक बात और आप लोग ध्यान रखिएगा कि जो हमारा वीडियो होगा बहुत फास्टली थोड़ा ख़त्म होगा, क्योंकि 150 क्वेश्चन कंप्लीट करने हैं। तो 150 क्वेश्चन कंप्लीट करने के लिए थोड़ा हमारा अगर आराम से करेंगे तो काफ़ी समय लग जाएगा दोस्तों। इस वीडियो को लगभग एक से डेढ़ घंटे में ख़त्म करने के लिए वीडियो को बहुत फास्ट पढ़ना, फास्ट करना पड़ेगा। तो जहां आपको लगे कि जैसे मान लीजिए आपने 30 मिनट तक वीडियो देखा और आपको लगे कि अब नहीं समझ में आ रहा है, तो वीडियो को वहीं पर आप पॉज कर दीजिए। इसके बाद जाइए कुछ टहल वहल लीजिए, फिर दोबारा आकर देखेंगे तो समझ में आपको आसानी से आ जाएगा। तो चलो दोस्तों हम लोग शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। हम अब देखिए पहला क्वेश्चन अगर हम देखा जाए तो लिखा है, भारत में अधिकांश कक्षाएं बहुभाषी होती हैं और इसे शिक्षक द्वारा डैश के रूप में देखा जाना चाहिए। मतलब कि हमारे <clears throat> यहाँ जानते हैं कि ये विविधता में एकता है, हमारे यहाँ बहुत सी भाषाएं हैं भारत में। तो अगर मान लीजिए आप एक शिक्षक हैं, आपकी क्लास में बहुत से बच्चे हैं, बहुत से बच्चे हैं, बहुत से भाषा बोलते हैं, तो आपको उसको आप जो है उनको किस प्रकार से लेंगे, समस्या, संसाधन, बाधा या परेशानी के रूप में लेंगे। तो जो आ, जो उसको ले आपको देखना पड़ेगा, तो आप उसको एज ए संसाधन लेंगे। क्यों? क्योंकि जिस भाषा को जान रहे हैं उसी भाषा को माध्यम बना करके जब आप दूसरी भाषा को सिखाएंगे तो क्या हो जाएगा, बच्चे आसानी से भाषा सीख जाएंगे दोस्तों। चलिए हम देखते हैं आगे हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है दोस्तों। लिखा है, शिक्षार्थियों के द्वारा की गई गलतियां और त्रुटियां क्या होती हैं, शिक्षकों की शिक्षक और शिक्षार्थियों की असफलता के सूचक हैं, उनके चिंतन को समझने के अवसर के रूप में देखी जानी चाहिए या कठोरता से निपटाई जानी चाहिए या बच्चों को कमज़ोर अथवा उत्कृष्ट चिन्हित करने का अवसर है। तो दोस्तों अगर हम देखें इसका आंसर क्या हो जाए, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड क्या हो जाएगा कि उनके चिंतन को समझने एवं समझने के अवसर के रूप में देखी जानी चाहिए। अगर मान लीजिए बच्चे गलती कर रहे हैं तो कहाँ पर गलती कर रहे हैं उसको समझ करके वहाँ पर सुधार करने की आवश्यकता है। तो इसका ऑप्शन नंबर सेकंड सही आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया होगा दोस्तों, क्लियर होना चाहिए कि पॉइंट आपको समझ में आना चाहिए। चलो देखते हैं तीसरा वाला क्वेश्चन क्या लिखा गया है। डैश के विचार से बच्चे सक्रिय ज्ञान निर्माता तथा नन्हे वैज्ञानिक हैं जो संसार के बारे में अपने सिद्धांतों की रचना करते हैं। अगर देखा जाए <clears throat> तो कौन कहा है कि जो हमारे बच्चे हैं वो नन्हे वैज्ञानिक हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर थर्ड क्या ना हो जाएगा, पियाजे। पियाजे के अनुसार बच्चे नन्हे वैज्ञानिक हैं और अपने सिद्धांतों की रचना स्वयं करते हैं। अगर दोस्तों देखा जाए तो पियाजे ने चार अवस्थाओं को दिया था, मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके CTET में है, चारों का नाम आपको पता होना चाहिए। पहला हमारा अवस्था क्या होती है, संवेदीगमक अवस्था जीरो से दो वर्ष तक। इसके बाद होती है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था दो से सात वर्ष तक। इसके बाद होती है हमारा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था सात से ग्यारह वर्ष तक। इसके बाद होता है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, इसी को हम कहते हैं अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था दोस्तों, जो ग्यारह से पंद्रह वर्ष तक होती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इनका हमारा पियाजे का अवस्था का सिद्धांत है। यहाँ से इनके बाद इसके बारे में पूछता बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं दोस्तों। और कुछ चीज़ें हैं, जैसे मान लीजिए इसमें पियाजे के बारे में कहा जाता है कि ये एक हमारा पूछा जाता है असिमिलेशन और एकोमोडेशन के बारे में पूछ लिया जाता है दोस्तों। तो ये लोग ये आपको इसको पढ़ लीजिएगा। एक वीडियो हम आपको प्रोवाइड कराए हैं, इसी चैनल पर आपको मिल जाएगा, जाएंगे देखेंगे कि आपको एक वीडियो मिल जाएगा, वहाँ पियाजे के बारे में पूरा सब कुछ थियरी पूरा कराई गई है, उसको देख लेंगे तो आपका क्लियर हो जाएगा। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं हमारा बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र का अर्थ क्या है। ये तो आप क्वेश्चन आपको पता होगा इसका आंसर, इसका आंसर क्या हो जाएगा, बच्चों को शिक्षकों का अनुगमन और अनुकरण करने के लिए कहना, या बच्चों की अभिव्यक्ति और उनकी सक्रिय भागीदारी को महत्व देना, या बच्चों को पूर्ण रूप से स्वतंत्र स्वतंत्रता देना, या बच्चों को नैतिक शिक्षा देना। तो बाल केंद्रित शिक्षा का अर्थ हो जाता है हमारा कि बच्चों की अभिव्यक्ति और उनकी सक्रिय भागीदारी को महत्व देना। चलिए दोस्तों हम देख लेते हैं अगला हमारा क्वेश्चन, पांचवा क्वेश्चन क्या है। देखिए पांचवा क्वेश्चन है, जटिल परिस्थिति को संसाधित करने में शिक्षक बच्चों की सहायता कर सकता है। शिक्षक किस प्रकार से कोई कठिन मतलब कोई मतलब कि बच्चा किसी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन में फंसा है तो उसको हल करने में टीचर हमारा किस प्रकार प्रकार से बच्चे की मदद करेगा। ठीक है, देखिए पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा, कोई खस, आ, कोई भी सहायता ना देकर जिससे बच्चे अपने आप निर्वाह करना सीखेंगे, या उन पर एक भाषण देकर, या हमारा तीसरा वाला ऑप्शन देखिए, कार्य को छोटे हिस्सों में बांटने के बाद निर्देश लिखकर या प्रतियोगिता को बढ़ावा देकर और सबसे पहले कार्य पूरा करने वाले बच्चों को पुरस्कार देकर। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा क्या, कार्य को छोटे हिस्सों में बांटने के का निर्देश। जब छोटे छोटे हिस्सों में कार्य को बांट देंगे तो क्या हो जाएगा, हमारा कार्य दोस्तों आसान हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ रहा है ना आपको? चलो भैया आगे देखते रहो, आराम से समझते रहो। लिखा गया हमारा छठा नंबर क्वेश्चन देखिए, शिक्षार्थियों को से यह अपेक्षा करना कि वे ज्ञान को उसी रूप में प्रस्तुत कर देंगे जिस रूप में उन्होंने ग्रहण किया है। ठीक है, इसका आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा, हमारा सीधा सीधा हो जाएगा क्या, हमारा सेकंड वाला ऑप्शन। समझ, आप कोई भी चीज़ ऐसा अपने से लीजिए, अपने से सोचो यार, अपने से अगर आप विचार करिए कि कोई भी चीज़ अगर आप सीखेंगे तो उसका जैसे कोई, जैसे मान लीजिए जितना हम आपको पढ़ा रहे हैं उतना सेम टू सेम आप कॉपी थोड़ी निकल कर पाएंगे। तो वही हमारा आंसर हो जाए। क्या समस्यात्मक है, क्योंकि व्यक्ति अनुभवों की व्याख्या करते हैं, ज्ञान को ज्यों का त्यों पुनः उत्पादित नहीं करते। तो हमारा इसका सेकंड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए हमारा क्या है, सातवां नंबर क्वेश्चन देख लीजिए। जब शिक्षार्थी को समूह में किसी समस्या पर चर्चा करने का अवसर दिया जाता है, कोई बात नहीं है, तब उनके सीखने सीखने का वक्र दोस्तों कैसा होता है। अगर मान लीजिए बच्चे का डिस, को डिस्कशन करने के लिए आप कहते हैं तो उनके सीखने का वक्र कैसा होगा, ऐसा होगा या ऐसा होगा या ऐसा होगा या ऐसा होगा, कैसा होगा दोस्तों होता है उनके सीखने का वक्र हमारा कैसा होता है, बेहतर होता है। इसका आंसर आप कर ले जाएंगे आराम से। चलो भैया देखते हैं हमारा आठवां नंबर क्वेश्चन क्या है। विकास की गति एक व्यक्ति से दूसरे में भिन्न होती है, किंतु यह डैश नमूने का अनुगमन करती है। विकास गति जानते हैं ना, सीखने की, जैसे मान लीजिए हम कोई चीज़ सीखते हैं जल्दी सीख ले जाएंगे, हो सकता है आप उस थोड़ी देर बाद में सीखें, हो सकता है कोई तीसरा बंदा तो तीसरा कोई आपका दोस्त हो वो जो है हम दोनों से और पहले सीख जाए कोई चीज़, लेकिन जो सीखने का जो क्रम होगा और जो व्यवस्थित एक सीरियल चलेगा, हमारा, हमारा सीक्वेंस ऑर्डर होगा वो समान होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, हमारा क्रम और व्यवस्थित तरीके से वो सीखेगा, चाहे पहले सीखे चाहे बाद में, लेकिन सीखने का जो तरीका क्रम होगा वो एक, एक हमारा समान होगा। ठीक है, क्लियर हो गया, क्लियर हो रहा है ना आपका? चलो भैया आगे आगे देखो क्या हमारा है नौवां क्वेश्चन। विकास के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक उचित है? विकास के लिए कौन सा उचित है आपको बताना है। पहला ऑप्शन देखिए दिया है, विकास सांस्कृतिक सामाजिक विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका निर्वाह करता है, या विकास एकल आयामी है, विकास पृथक होता है, विकास जन्म के साथ प्रारंभ होता है और समाप्त होता है। ऐसी कोई बात नहीं, देखो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा, ये भी गलत, ये भी गलत, ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्या सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ में विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका निर्वाह करता है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखिए हमारा टेंथ नंबर क्वेश्चन क्या है, व्यक्तियों में एक दूसरे से भिन्नता क्यों होती है? आप लोग जानते हैं कि सभी में, आपके घर में जितने मेंबर होंगे सभी में एक कुछ ना कुछ अंतर होगा, कुछ ना कुछ अन, सब कहीं भी आप देखेंगे पूरे वर्ल्ड में सब में जो है सिमिलरिटी नहीं पाई जाती। यहाँ तक अगर दो जुड़वे भाई बहन होते हैं तो भी उनमें उनमें सिमिलरिटी नहीं पाई जाती। क्यों नहीं पाई जाती बताइए? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वंशानुक्रम और वातावरण के बीच क्या होती है, अन्योन्य क्रिया होती है, इसीलिए क्या हो जाती है, व्यक्तियों को एक दूसरे से भिन्नता पाई जाती है। आगे देखिए हमारा ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि बच्चे समाजीकरण में परिवार परिवार डैश की भूमिका निभाता है। मतलब क्या हो जाएगा कि बच्चे समाजीकरण, बच्चे के समाजीकरण में मतलब परिवार की भूमिका कैसी होती है, रोमांचककारी होती है, मुख्य होती है, गौण होती है, कम महत्वपूर्ण होती है। तो जो हमारा परिवार की भूमिका होती है सबसे मुख्य भूमिका होती है बच्चे के समाजीकरण में। आगे देखिए ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन हमारा है, देखो भैया कि निम्नलिखित में से कौन सा एक मिलान एक सही मिलान वाला जोड़ा है। ठीक है, क्या है, औपचारिक संक्रियात्मक बच्चा अनुकरण प्रारंभ कल्पना पर खेल करने लगता है क्या? ठीक, आगे देखिए शैशवावस्था में तर्क का प्रयोग अनुमान कर लगाने लगता है, ये भी गलत, ये भी गलत हो जाएगा। ठीक, पूर्व संक्रियात्मक बच्चा निगमनात्मक निगमनात्मक व्यवहार करता है, ये भी गलत हो जाएगा। हमारा ऑप्शन नंबर चार देखिए इसका सही हो जाएगा क्या, तो जो मूर्त संक्रियात्मक बच्चा होता है वो साधारण रूप से वर्गीकरण करने योग्य मतलब उसका चिंतन हो जाता है, तो हमारा इसका ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्लियर हो रहा है? अभी आपको बताए थे जीन पियाजे के बारे में, ये चार सिद्धांत देखिए, इन चारों सिद्धांतों का डिटेल आपको पता होना चाहिए दोस्तों। उसके लिए वीडियो पड़ी है, आप जा करके चैनल पर देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो दोस्तों। यहाँ से आपका समझ लीजिए एक क्वेश्चन देखिए अभी पढ़े आप, वहाँ से फिर एक क्वेश्चन ही आ गए, समझ लीजिए चार से पाँच नंबर आपका जीन पियाजे से पूछ लिया जाता है। ठीक, कभी कभी इससे ज़्यादा भी नंबर आ जाते हैं, तो आपको ये ज़रूरी है कि आपको जाकर देख लीजिए, देख लेना चाहिए। चलिए आगे देखिए तेरहवां नंबर क्वेश्चन है, एक बच्ची कहती है धूप में कपड़े जल्दी सूख जाते हैं। चलो भैया, वह है डैश की समझ प्रदर्शित कर रही, किसकी समझ प्रदर्शित कर रही, कार्य और कारण का समझ। ठीक, कार्य और कारण का समझ समझ प्रदर्शित कर रही है बच्ची। ठीक, आगे देखिए भैया हमारा चौदह नंबर क्वेश्चन क्या है कि पियाजे के अनुसार बच्चे का चिंतन वयस्कों से डैश में भिन्न होता है बजाय के। पियाजे महोदय देखिए तीसरा क्वेश्चन हमारा मिल रहा है जीन पियाजे से, तीन नंबर हो गया ना, अभी जुड़वाएंगे आपको कितना नंबर आएगा जीन पियाजे, देखिए तीन नंबर हो गया है। तो जीन पियाजे कहते हैं कि जो वयस्कों में क्या होता है वो हमारा प्रकार में भिन्न होता है, लेकिन मात्रा में क्या होता है हमारा समान होता है। ठीक, मतलब ऐसे जितना बच्चा सोचता है और जितना हम सोचते हैं उतना एक बच्चा भी सोचता है, छोटा सा, जितना मात्रा हमारी मात्रा और उसके मात्रा सेम रहे, लेकिन दोनों का जैसे बच्चा छोटा सा बच्चा है तो उसका खिलौना टूट जाएगा, खिलौने के बारे में सोचेगा या कुछ करने के बारे कुछ तोड़ने फोड़ने के बारे में सोचेगा, लेकिन हम लोग कुछ क्या अलग सोचेंगे, तो वो हमारा प्रकार अलग होगा लेकिन मात्रा क्या होगा दोनों का बराबर होगा। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका सही आंसर हो जाएगा।
चलो भैया आगे आगे देखिए क्या लिखा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक आधारभूत सहायता का उदाहरण है। ठीक है, मतलब कौन सा सहायता का उदाहरण है देख लीजिए। शिक्षार्थियों को प्रेरित करने वाले भाषण देना या प्रश्न पूछने को बढ़ावा दिए बिना स्पष्टीकरण करना या अमूर्त मूर्त से अमूर्त दोनों प्रकार के उपहार देना या अनुबोधन और संकेत देना तथा नाजुक स्थितियों में प्रश्न पूछना। ठीक है, मतलब इसमें कहा जा रहा है कौन सा आधारभूत सहायता का उदाहरण है, बताओ भैया। इसका उदाहरण हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, क्या प्रश्न पूछने को बढ़ावा दिए बिना स्पष्टीकरण करना। ठीक ठीक, इसका हमारा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर सेकंड। ठीक, चलो भैया आगे देखते हैं, आगे हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर हमारा आगे, यहाँ सोलह नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है। वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे सीखते हैं। वाइगोत्स्की जानते हैं, वाइगोत्स्की आप देखिए वाइगोत्स्की से भी आपका तीन चार नंबर पूछ लिया जाता है। इनके भी सिद्धांत को हमने एक्सप्लेन कर दिया है दोस्तों, आप जाकर वीडियो देख सकते हैं। तो वाइगोत्स्की कहते हैं कि बच्चा जो होता है वो समाज में रह करके सामाजिक अंतः प्रक्रिया द्वारा सीखता है। तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही हो जाएगा, क्या वयस्कों और समवयस्कों के साथ क्रिया करके बच्चा क्या सीखता है, जिसका इनका एक सिद्धांत है Z P D, zone of proximal development. इसके फोल्डिंग जिसको कहते हैं दोस्तों पाड़ या ढांचा, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं काफ़ी। आगे देखिए कोलबर्ग, इनको कोलबर्ग नहीं कोहलबर्ग कहते हैं दोस्तों, कोलबर्ग लिखा गया है, ने प्रस्तुत किए। कोलबर्ग ने प्रस्तुत क्या किया था दोस्तों, नैतिक विकास के चरण। दोस्तों आपके CTET में तीन मनोवैज्ञानिक आपके बहुत इंपॉर्टेंट हैं, एक कोहलबर्ग, एक हमारे जीन पियाजे, ठीक, और एक हमारे हो जाएंगे कौन दोस्तों, वाइगोत्स्की। तीन मनोवैज्ञानिक के बारे में आप लोग रट लीजिएगा, दस नंबर के आसपास का क्वेश्चन आपको यहीं से पता चलता है। अभी देखिए ये, ये भी क्वेश्चन आपका कोहलबर्ग से आ गया। आगे देखिए, और तीनों, तीनों लोगों के बारे में हमने डिस्कशन कर दिया दोस्तों, ये इसी चैनल पर आपको वीडियो मिल जाएगी, आप जाकर के उसको देख सकते हैं। चलो आगे देख लीजिए, हमारा अठारहवां नंबर क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति बाल केंद्रित कक्षा कक्ष को प्रदर्शित कर रही है। ठीक है, कौन सी स्थिति देखिए बताइए। पहला देखिए, एक कक्षा जिसमें पाठ्य पुस्तक एकमात्र संसाधन होता है जिसका संदर्भ शिक्षिका देती है। या देखिए दूसरा ऑप्शन, एक कक्षा जिसमें शिक्षार्थी समूह में बैठे हैं और शिक्षिका बारी बारी से प्रत्येक समूह में आ जा रही जा रही है। या तीसरा देखिए, एक कक्षा जिसमें शिक्षार्थियों का व्यवहार शिक्षिका द्वारा दिए जाने वाले पुरस्कार और दंड से संचालित होता है, संचालित होता हो। या चौथा हमारा देखिए, एक कक्षा जिसमें शिक्षिका नोट लिखा देती है और शिक्षार्थियों को उन्हें रट्टाफिकेशन करने के लिए कहती, गलत, ये भी गलत। हमारा ऑप्शन नंबर सेकंड इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक, इसका कौन सा सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकंड। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे देखिए हमारा उन्नीस नंबर क्वेश्चन क्या है कि बुद्धि क्या है। बुद्धि क्या है तो सामर्थ्यों का एक दोस्तों समुच्चय हमारा क्या है, बुद्धि है, ए सेट ऑफ कैपेबिलिटी। चलो भैया आगे देखिए हमारा एक बीस नंबर क्वेश्चन क्या है, भाषा विकास के लिए प्रारंभिक बचपन क्या समय क्या होता है। भैया प्रारंभिक बचपन के समय में बच्चा जो है सबसे ज़्यादा भाषा सीखता है, तो अति संवेदनशील हमारा समय हो जाएगा या काल हो जाएगा। आगे देखिए भैया इक्कीस नंबर क्वेश्चन हमारा क्या है कि एक सा शिक्षा कक्षा में लड़कों से शिक्षक यह कहता है कि लड़के बनो और लड़कियों जैसा व्यवहार मत करो, यह टिप्पणी है, आप लोग बहुत बार सुने होंगे अपने बारे में, इसका मतलब बहुत बार सुने होंगे दोस्तों, हम लोग भी कई बार सुन चुके हैं अपने क्लास में, ठीक है। लेकिन ये नहीं कहना चाहिए, क्यों नहीं कहना चाहिए, अब ये देखिए आंसर क्या है, लड़के लड़कियों के साथ व्यवहार का एक अच्छा उदाहरण है, या लड़के लड़कियों में भेदभाव की रूढ़िबद्ध धारणा प्रकट करता है, या लड़कियों पर लड़कों की जीव वैज्ञानिकता महत्ता को उजागर करता है, जातीय भेदभाव का परिचायक है। तो भैया ये हमारा क्या होता है, जो उसको कहते हैं ना जेंडर डिस्क्रिमिनेशन का हमारा ये भेदभाव, मतलब लड़के और लड़कियों में भेदभाव की रूढ़िबद्ध धारणा को प्रकट करता है, ठीक। ऐसा नहीं कहना चाहिए, आप अगर टीचर बन जाएंगे तो आप ऐसा नहीं कहेंगे। चलो आगे देखिए बाईस नंबर क्वेश्चन हमारा क्या है, आकलन, असेसमेंट क्या है, क्या है जाएगा हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर फर्स्ट देखिए, बच्चों को में प्रतियोगिता की भावना, प्रतियोगिता भावना को सक्रिय रूप से बढ़ाना, बढ़ावा देना, या दूसरा सीखने को सुनिश्चित करने के लिए तनाव और दबाव को उत्पन्न करना, या तीसरा ऑप्शन देखिए क्या है कि सीखने में सुधार का एक तरीका है, या चौथा ऑप्शन है बच्चों को लेबल करने, नाम देने और वर्गीकृत करने की अच्छी रणनीति है। तो भैया इसमें ऑप्शन नंबर क्या कौन सा सही हो जाएगा, आकलन करने से क्या फ़ायदा होगा। आकलन मतलब जानते हैं ना कि आकलन में क्या हो, सीखने में सुधार करने का तरीका, बच्चा कितने अच्छे से सीख रहा है, अगर सीखने में कोई कमी हो रही है तो उसको किसी न किसी दूसरे तरीके से उसमें सुधार हम कर सकते हैं, इसीलिए हम आकलन करते हैं। आगे देखिए तेईस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन समावेशन का सबसे अच्छा वर्णन करता है। समावेशन, समावेशन में जाते हैं ना, समावेशी शिक्षा, समावेशी शिक्षा में क्या होता है, सभी बच्चों को नियमित रूप से विद्यालय में समान शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार। हमारा आपका क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड कि यह एक दर्शन है कि सभी बच्चों को नियमित विद्यालय में समान शिक्षा प्राप्त करने का क्या होना चाहिए, अधिकार होना चाहिए, यह अधिकार है। आगे देखिए भैया चौबीस नंबर क्वेश्चन हमारा क्या है कि वंचित वर्ग की पृष्ठभूमि वाले बच्चों को शिक्षा प्रदान करने के लिए शिक्षक को चाहिए, मतलब जो लोग हमारा मतलब वंचित हो गए हैं बच्चे, उनको अगर शिक्षा प्रदान करना तो उनके बारे में क्या सबसे इम्पोर्टेंट बात होनी चाहिए, ठीक। उनके बारे में अधिक जानकारी जुटाने का प्रयास करें और उन्हें कक्षा में होने वाली चर्चा में शामिल करें। यही दोस्तों हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए उन्हें कक्षा में अलग बिठाएं नहीं होगा, उन पर ध्यान ना दे बिल्कुल गलत, उन्हें बहुत लिखित कार्य दें बिल्कुल गलत। हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए आगे दो, अगला दोस्तों क्वेश्चन हमारा 25 नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा व्यवहार बच्चे की अधिगम निर्योग्यता को प्रदर्शित करता है।
ठीक, इसका हो जाएगा ये हमारा बी को डी। छोटे बच्चे होते हैं, अगर आप, आप छोटे बच्चों को पढ़ाए होंगे, आप प्राइमरी में पढ़ाने गए होंगे, आपका टीचिंग लगा होगा तो पढ़ाए होंगे, तो आपके क्या लगता है बी को डी और वाज को सा, इक्कीस को बारह लिखते हैं बच्चे, बी को डी पढ़ देते हैं, हमेशा गलती कर देते हैं, तो हमारा इसका ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा दोस्तों। चलो आगे देख लीजिए, क्या एक बच्चा जो आंशिक रूप से देख सकता है, आंशिक रूप से देख सकता है, उसके बारे में चार विकल्प दिए गए हैं, कौन सही होगा बताइए। उसे शिक्षा नहीं देनी चाहिए क्योंकि वह किसी मकान किसी भी काम नहीं आएगी, ये कौन सी बात है भाई, ठीक है। उसके लिए अलग संस्थान में डालने की आवश्यकता है, ऐसी कोई बात नहीं, समावेशी शिक्षा ऐसा हमारा कहीं नहीं कहता। विशेष प्रावधान करते हुए उसे नियमित विद्यालय में रखना चाहिए, हमारा ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक, आगे देखिए क्या है सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, सीखना है संवेगों में क्षीण संबंध रखता है, या सम, सीखने वाले के संवेगों से स्वतंत्र है, या सीखने वाले के संवेगों को प्रभावित करता है, या सीखने वाले के दोस्तों चौथा ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, सीखने वाले के संवेगों से प्रभावित नहीं होता है, तो इसका ऑप्शन नंबर थ्री हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्या सीखने वालों वाले के संवेगों से प्रभावित होता है, ऑप्शन नंबर हमारा थर्ड इसका सही हो जाएगा, हो जाएगा सत्ताईस नंबर क्वेश्चन का आंसर। आगे देखो भैया अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन लिखा है कि अपने चिंतन में अवधारणात्मक परिवर्तन लाने हेतु शिक्षार्थियों को सक्षम बनाने के लिए शिक्षिका को क्या करना चाहिए। ठीक, देखिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट देखिए गया है कि बच्चों को स्वयं चिंतन करने के लिए हतोत्साहित करना चाहिए और उन्हें कहना चाहिए। दोस्तों थोड़ा सा बड़ा कर दें, छोटा छोटा दिख रहा है। हम्म, क्या है कि हाँ, बच्चों को स्वयं चिंतन करने के लिए हतोत्साहित करना चाहिए और उनसे कहना चाहिए कि शिक्षिका की सुने उसका अनुपालन। ये कौन सी बात होती है, ऐसा कोई हमारा नहीं है। आगे व्याख्या के रूप में व्याख्या प्रस्तुत करनी चाहिए, स्पष्ट और आश्वस्त करने वाली व्याख्या देनी चाहिए तथा शिक्षार्थियों के साथ चर्चा करनी चाहिए। बिल्कुल हमारा ऑप्शन नंबर थर्ड इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। समझ में आ रहा है ना दोस्तों? ये थोड़ा एक्सप्लेन कम करेंगे क्योंकि हमारा वीडियो बहुत लंबा है, पढ़ाने में बहुत समय लग जाएगा, इसीलिए दोस्तों हम थोड़ा सा हमको ऑप्शन आपको बताते चलें चलेंगे, एक्सप्लेन थोड़ा सा कम हो पाएगा दोस्तों। ठीक है, चलिए देखिए हमारा है क्या उनतीस नंबर क्वेश्चन, प्राथमिक विद्यालय के कक्षा कक्ष के संदर्भ में सक्रिय बाध्यता का क्या अर्थ है? क्या आप पहला वाला ऑप्शन देखिए क्या है, शिक्षक का अनुकरण और नकल, जांच पड़ताल करना और प्रश्न पूछना, प्रश्न पूछना और वाद विवाद करना, शिक्षक द्वारा दिए गए उत्तरों को नकल करना, याद करना, प्रत्यास्मरण और सुनाना। तो देखो हमारा इसका ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, क्या जांच पड़ताल करना और प्रश्न पूछना हमारा हो जाएगा। प्राथमिक में सक्रिय बद्धता में क्या होता है, मतलब ना आप इंगेजमेंट क्लासरूम, मतलब जैसे ना बच्चों को सबको सक्रिय करे रहो, कोई भैया मतलब हो सभी बच्चे पढ़ते रहें, ठीक है। इसका मतलब क्या हो जाएगा, जांच पड़ताल करना, प्रश्न पूछना और वाद विवाद करेंगे तो बच्चे सीखते रहेंगे।
आगे देखिए हमारा बाल विकास का लास्ट क्वेश्चन तीस नंबर क्वेश्चन क्या है, बच्चे तब सर्वाधिक सृजनशील होते हैं जब वे किसी गतिविधि में भाग लेते हैं, ठीक, या दूसरों के सामने अच्छा करने के दबाव में आकर, ठीक है, अपनी रुचि से पुरस्कार के लिए, शिक्षक की डांट से बचने के लिए। तो बच्चे कब सीखते हैं? जब वे अपनी रुचि से किसी भी गतिविधि में भाग लेते हैं तब अच्छे से सीखते हैं। तो दोस्तों हमारा ये तीस क्वेश्चन आपका बाल विकास का हो गया कंप्लीट, ठीक है। अब हम लोग शुरू करेंगे क्या, गणित के क्वेश्चन को, ठीक दोस्तों। अगर आपको लग रहा हो कि आपको हाँ यहाँ से यहाँ तक समझते समझते आप बोर हो गए हों, ठीक, तो एक काम आपको करना है कि वीडियो को पॉज करना है। वीडियो को पॉज करने के बाद कुछ समय के लिए टहल लीजिए। टहलने के बाद आप आकर के जब दोबारा देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। हो सकता है मैथ को समझने, मैथ का जानते हैं काफ़ी लोगों का मैथ कमज़ोर होता है, तो कुछ लोगों को मैथ से डर लगता है, तो डरने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। कुछ क्वेश्चन होते हैं हो सकता है टफ आपको लगे, लेकिन मैथ अगर आप देखेंगे तो तीस क्वेश्चन में से अगर आप सही से देखेंगे तो पंद्रह क्वेश्चन तो पैडागोजी हो जाता है, ठीक, और पंद्रह क्वेश्चन आपका न्यूमेरिकल होता है। तो भैया पैडागोजी तो पंद्रह पंद्रह से पंद्रह आपके बनाएंगे तो दस से लेकर के बारह तेरह नंबर तक तो आप यहाँ से स्कोर कर लेंगे। और यहाँ से पंद्रह नंबर में से पाँच ही क्वेश्चन जो होते हैं वो जो सबसे टफ होते हैं, कैलकुलेटिव होते हैं, पाँच निकाल दीजिए तो भी आपके दस क्वेश्चन बचेंगे यहाँ से। और दस क्वेश्चन को अगर आप कैलकुलेशन सही से करेंगे तो यहाँ से आठ नंबर के आसपास नंबर स्कोर कर ले जाएंगे। तो ये मान लीजिए अगर बारह नंबर यहाँ से आप स्कोर कर ले जाएंगे तो आठ नंबर यहाँ से, तो बारह आठ बीस नंबर आप PREVIOUS YEAR PAPER देख करके स्कोर कर ले जाएंगे। दोस्तों अगर आपका मैथ वीक है तो और अच्छी है तो भाई उसकी कोई बात ही नहीं है। जिनकी मैथ वीक है दोस्तों, हमको पता है कि कितनी अच्छी मैथ होती है आप लोगों की, तो खासकर लड़कियों की मैथ तो बहुत माशाअल्लाह होती है, जानते हैं। चलो भैया थोड़ा इंसल्टिंग मत दीजिएगा दोस्तों, कुछ लोगों की होती है, सबकी बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है, कि काफ़ी लड़कियों को जो लोग नहीं पढ़े जाते, जैसे मान लीजिए जो लोग हमारा नाइन्थ से छोड़ देते हैं या नहीं लेते हैं, आर्ट बैकग्राउंड से तो उनका मैथ वीक हो जाता है, तो उनकी बात है। देखिए थर्टी वन नंबर क्वेश्चन हमारा क्या है, चलो दोस्तों देखते हैं। तो थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा एन सी एफ दो हज़ार पाँच के अनुसार प्राथमिक विद्यालयों में गणित पढ़ाने का मुख्य उद्देश्य निम्नलिखित में से कौन सा है? ठीक है, तो मुख्य उद्देश्य कौन सा हो जाएगा दोस्तों, तो हमारा हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर चार, बच्चे की सोच विचार प्रक्रिया को गणितीय रूप देना। चलो भैया आगे देखते हैं हमारा बत्तीस नंबर क्वेश्चन क्या है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन देखिए, प्राथमिक स्तर पर गणित की पाठ्य पुस्तकों की सबसे अधिक महत्वपूर्ण विशेषता निम्नलिखित में से कौन सी है? ठीक है, तो कौन विशेषता है अगर प्राथमिक स्तर पर देखा जाए तो पहला ऑप्शन देखिए, संकल्पनाओं को जटिल से सरल, सरल रूप में प्रदर्शित किया जाए। हाँ भाई हो सकता है यार, बिल्कुल सही है। आगे देख लीजिए, संकल्पनाओं को पूर्णतः श्रेणीबद्ध में प्रस्तुत किया जाना चाहिए, बिल्कुल ये भी सही लग रहा है। आगे देखिए, संकल्पनाओं को मूर्त से अमूर्त में प्रस्तुत किया किया जाना चाहिए, ये भी सही लग रहा है। ठीक, संकल्पनाओं को उच्चतर कक्षा से जोड़ना चाहिए, ये भी सही लग रहा है, ये तो गलत लग रहा है पूरा पूरा। अब बताइए इन तीनों में से सबसे जो बेस्ट आंसर है ना आपको वो चुनना है।
तो जो सबसे बेस्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन हमारा हो जाएगा। क्या संकल्पनाओं को मूर्त से अमूर्त रूप में प्रस्तुत किया जाना चाहिए, हमारा ये सबसे जो है ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब सबसे ज़्यादा बेस्ट आंसर माना जाएगा, तो सबसे ज़्यादा बेस्ट यही हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। आगे देखिए, ज्यामिति समझ को विकसित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा श्रेणीक्रम सही है? तो ज्यामिति विधि को विकसित करने के लिए सबसे पहले क्या होना चाहिए? सबसे पहले दोस्तों आप जैसे मान लो ज्योमेट्री में देखिए आपको समझाई देते हैं, पहले ये देखेंगे, ठीक है। मान लो ये ये आपको क्या दिख रहा है, ये आयत दिख रहा है, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, विजुअलाइजेशन करेंगे, ठीक है। अब विजुअलाइजेशन कर ले जाएंगे, मतलब देखेंगे ये दिख रहा है कुछ आयत का दिख रहा है, तब जानेंगे इसकी ये दो भुजाएं होती हैं, इधर ये दोनों भुजाएं बराबर होती हैं, भुजाएं बराबर, इसके बारे में थोड़ा विश्लेषण कर ले जाएंगे, ठीक। फिर इसके बाद औपचारिक निगमन, फिर कुछ और इसके बारे में थोड़ा जानेंगे, फिर इसके बाद इसको जो है अपने दैनिक जीवन में देखेंगे कि जैसे हमारा ईंट होता, आयत होता, या दैनिक जीवन अपने प्रयोग करना सीखेंगे। तो हमारा पहले क्या हो जाएगा, मानसिक चित्रण, ठीक। इसके बाद क्या हो जाएगा, विश्लेषण, इसके बाद हो जाएगा औपचारिक निगमन, इसके बाद हमारा अनौपचारिक निगमन। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। क्लियर हुआ, क्या हो जाएगा, मानसिक चित्रण, विश्लेषण, औपचारिक निगमन, अनौपचारिक निगमन। समझ में आया कैसे होगा? आप एक आयत बना करके अपने से कर लेंगे तो आपको भी समझ में आराम से आ जाएगा। चलो आगे देखो, हमारा चौंतीस नंबर क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सही क्या है कि देख लीजिए, पहला ऑप्शन क्या लिखा है, स्थानीय मान सिखाते समय शून्य का परिचय दिया जाना चाहिए। मतलब जैसे जीरो है, आप जानते हैं ये जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो स्थानीय मान अगर बता रहे हो बच्चों को शून्य का परिचय पहले बता दो, क्या सही है। आगे देखिए दूसरा, पढ़ाई जाने वाली संख्या, पढ़ाई जाने वाली प्रथम संख्या शून्य होनी चाहिए, क्या सही है। आगे देखिए, बच्चों में संख्या का संख्या ज्ञान विकसित होने के बाद शून्य का परिचय दिया जाना चाहिए या संख्या नाइन के बाद शून्य का परिचय दिया जाना चाहिए। तो हमारा इसका कौन सा ऑप्शन नंबर थर्ड सही हो जाना चाहिए, क्या बच्चों में संख्या ज्ञान विकसित होने के बाद शून्य का परिचय दिया जाना चाहिए, ठीक है, क्लियर हुआ। चलो भैया आगे आगे देखिए क्या है, पैंतीस नंबर क्वेश्चन लिया है, कक्षा तीन के विद्यार्थियों को आधे की संकल्पना का परिचय देने के लिए शिक्षक निम्नलिखित क्रियाकलापों की योजना बनाता है। क्या क्या योजना बनाता है देख लीजिए। दिया है चित्र दिखाता है जिसमें आधा प्रदर्शित किया गया है, ए वाला। बी हमारा क्या है, आधे का चिन्ह लिखता है। सी बहुत सारे मूर्त पदार्थों को आधे से विभाजित करता है। डी कहानी या शब्दों में के प्रयोग से आधा प्रदर्शित करता है। तो अगर इसमें देखा जाए सही सही तो सबसे पहले इसमें क्रम में लगाना है। तो सबसे पहले क्या करेगा टीचर कि बहुत सारे मूर्त पदार्थों को आधे से विभाजित करेगा, ठीक है, पहला कंडीशन। दूसरी कंडीशन क्या करेगा, चित्र में आधा प्रदर्शित करेगा, ठीक। तीसरी कंडीशन में आपका कहानी हो जाएगा और चौथे में आपका हो जाएगा चिन्ह, ठीक है। तो पहले में क्या हो जाएगा हमारा फर्स्ट, इसके बाद हमारा क्या हो जाएगा सेकेंड, इसके बाद दोस्तों ये हमारा सेकेंड, ये हमारा हो जाएगा थर्ड और ये हमारा हो जाएगा फोर्थ, ठीक। तो अब देख लीजिए हमारा सी वाला फर्स्ट, सी वाला फर्स्ट, ठीक है, डी वाला सेकंड, तो हमारा ए वाला ऑप्शन सही हो रहा, सही लग रहा है, ठीक, देख लीजिए, नहीं सॉरी दोस्तों, हाँ सी वाला एक, इसको देख लीजिए, ऑप्शन नंबर इसका चार सही होगा, ए नहीं सही होगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर चार क्या हो जाएगा, सी हमारा फर्स्ट और A second, D B, option number चार इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए छत्तीस नंबर क्वेश्चन क्या है कि कक्षा एक और दो के गणित शिक्षण और अधिगम के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सही है, कौन सा सही है बताइए आंसर। लिखा है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, गणित एक और दो में केवल, सॉरी कक्षा एक और दो में केवल गणित के मौखिक प्रश्नों को कराया जाना चाहिए। क्या ऐसा कोई बात है कि सिर्फ आप मौखिक प्रश्न कराते जाओ एक और दो में? दूसरा ऑप्शन देखिए, गणित का अन्य विषयों से, अन्य विषयों जैसे कि भाषा, कला इत्यादि के साथ समाकलन किया जाना चाहिए। तो हमारा यही दूसरा वाला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। भाषा कला के साथ क्या किया जाना चाहिए, समाकलन किया जाए किसका, गणित का। दोस्तों अगर आपको ऐसा लग रहा है कि वीडियो थोड़ा धीमा चल रहा है तो आप एक काम कर सकते हैं कि वीडियो की स्पीड में आप जाइए सेटिंग में, वहाँ से आकर के आप स्पीड बढ़ा करके इसको देख सकते हैं, वीडियो जल्दी आपकी ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। चलो भैया आगे आगे देखिए हमारा क्या सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, यहाँ से देखिए आपका न्यूमेरिकल शुरू हो गया है। अगर मान लीजिए ये बड़ा वाला न्यूमेरिकल आपको नहीं आता है तो आप छोड़ दीजिए, लेकिन फिर भी आप अगर एक बार करने जानते हैं इसको कब करिए, सबसे बड़ी बात तो आप लोग गलती करते हैं, इस क्वेश्चन को करिए जब पूरा पेपर आप लोग सॉल्व करिए, पहले खूब फास्टली पूरा पेपर कर लीजिए, जब पूरा टाइम बचे तो आराम से करेंगे और आंसर आराम से आ जाएगा, ठीक है। बीच में कभी मैथ को मत उठाइए, न्यूमेरिकल सेक्शन को एकदम लास्ट में करेंगे, आपका सभी न्यूमेरिकल सही हो जाएंगे। देखिए सैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या है कि लिखा गया है एक हज़ार एक गुणे एक सौ ग्यारह बराबर यहाँ पर लिखा गया है एक लाख दस हज़ार धन ग्यारह गुणे डैश। आप कैसे हल करेंगे, क्या करेंगे आप लोग, देखो यहाँ पर लिखेंगे एक हज़ार एक, ठीक, और गुणे एक सौ ग्यारह बराबर एक लाख दस हज़ार, ठीक है, प्लस ग्यारह गुणे यहाँ क्या मानेंगे यक्स, ये मान लेंगे। अब देखिए इसको हम तोड़ देंगे एक हज़ार, कैसे तोड़ेंगे देखिए एक हज़ार और धन एक, ठीक भाई इसको कर सकते हैं ना, ग्यारह एक हज़ार एक, एक, एक हज़ार एक को और गुणे एक सौ ग्यारह, ठीक, और माइनस हो जाएगा क्योंकि ये जब इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, चाहे तो आप बराबर लगा दीजिए, यहाँ पर बराबर लगा दीजिए। अब जब इसको आप इधर ले जाएंगे, इधर ले जाएंगे तो माइनस में हो जाएगा, माइनस कर दीजिए तो क्या एक कितना हो जाएगा, एक लाख, यहाँ चार जीरो हो जाएगा दोस्तों, एक लाख दस हज़ार, दस हज़ार बराबर ग्यारह यक्स। अब दो, अब इसका गुणा एक बार इसमें कर देंगे तो हमारा आ जाएगा कितना, देखिए यहाँ देखिए गुणा करिए आप लोग, कितना आ जाएगा हमारे, इतना आ जाएगा, ठीक, प्लस एक सौ ग्यारह आ जाएगा, माइनस आपका एक लाख दस हज़ार आ जाएगा, ठीक है, बराबर ग्यारह एक्स। अब इसको आप हल कर लीजिए, इसको इसमें घटा लीजिए, इसको जोड़ लीजिए, यहाँ से ग्यारह से आप लोग भाग दे देंगे तो आंसर आ जाएगा आपका, निकल जाएगा, ठीक है। अब आपका आंसर दोस्तों कितना आ जाएगा, इसको जब हल करेंगे तो आंसर आपका आ जाएगा एक सौ एक। क्लियर हुआ, समझ में आया कैसे आया? यहाँ पर इसको आप फैक्टर गुणा मत करिएगा, इसको दो भागों में तोड़ दीजिएगा। तोड़ने के बाद जब आप आंसर करेंगे तो आराम से आपको समझ में आ जाएगा कैसे हुआ, समझ में आया ना। चलो आगे आगे देखते तो बहुत आसान है, कठिन नहीं रहता है, बस पता नहीं कैसे लोग कठिन कर देते हैं। देखो अड़तीस नंबर क्वेश्चन क्या है, लिखा गया पंद्रह हज़ार दो सौ एक में पाँच का स्थानीय मान, पाँच का स्थानीय मान देख लो भैया कितना आ जाएगा, पाँच का स्थानीय मान थोड़ा इधर लिखते हैं, पाँच का स्थानीय मान आपका हो जाएगा पाँच हज़ार, ठीक है, पाँच का स्थानीय मान पाँच हज़ार। और छब्बीस सौ उनसठ में छः का स्थानीय मान, छब्बीस सौ छः में छः का स्थानीय मान छः सौ लिखा गया है, दोनों को प्लस कर दीजिए, आपका आ जाएगा छप्पन सौ। हाँ, और यहाँ देखिए लिखा गया है छप्पन सौ, यहाँ पर होना चाहिए दोस्तों बराबर, ठीक है, बराबर हमारा है सात गुणे डैश, तो सात गुणे एक, तो सात से काट देंगे, सात अट्ठे छप्पन, हमारे एक समान कितना हो जाएगा दोस्तों आठ सौ। समझ आ नहीं आया? अरे भैया पाँच का स्थानीय मान पाँच हज़ार हो गया होगा ना, छः का स्थानीय मान छः सौ, पहले सेमेस्टर में था, आप लोग अगर B T C D El Ed किए होंगे तो पहले सेमेस्टर में आपको था ये मिलेगा, ठीक है। छप्पन सौ ये हो गया, छप्पन सौ, और यहाँ पर देखिए बराबर होना चाहिए सात एक्स, तो सात गुणे डैश डैश यहाँ पर एक्स लिख लिए तो छप्पन सौ बराबर सात एक्स, सात से भाग देंगे कट जाएगा, सात आठ छप्पन, आठ सौ आ जाएगा, एक्स बराबर आठ सौ, तो हमारा इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसको आपको ध्यान दीजिएगा, जब पूरा पेपर आप लोग सॉल्व कर लीजिए, पूरा आपका हो जाए तब लास्ट में इसको करेंगे तो आपका पूरा क्वेश्चन आसानी से हो जाएगा। देख ले, देख रहे हैं कितना कठिन क्वेश्चन है, कोई कठिन क्वेश्चन नहीं है। दिया है छत्तीस और अड़तालीस के सार्वधनात्मक गुणनखंडों का गुणनफल और बराबर नौ सौ निन्यानवे प्लस नौ गुणे डैश है, तो रिक्त स्थान पर संख्या क्या होगी, नब्बे नौ सत्ताईस इक्यासी। अब सबसे पहले तो आपको लिखना है सार्वधनात्मक गुणनखंड, ठीक है। अब देखिए छत्तीस और अड़तालीस का पहले निकल, निकालना लिखना है आपका क्या फैक्टर लिखना है। तो छत्तीस बताइए किस किस से कटेगा, एक से कटेगा, दो से, चार से, छः से, बारह से और अट्ठारह से, इसके बाद छत्तीस से। इसका मतलब होता है देखिए सार्वधनात्मक गुणनखंड मतलब छत्तीस किससे कट कट रहा है, एक दो तीन चार छः, एक दो तीन चार छः बारह, ठीक है, बारह अट्ठारह छत्तीस, ये से ऐसे अड़तालीस को मिलाएंगे, अड़तालीस किससे कट रहा है, एक से, दो से डिवाइड हो जाएगा, तीन से भी हो जाएगा, चार से भी हो जाएगा, छः से भी हो जाएगा, आठ से भी हो जाएगा, बारह से भी हो जाएगा, सोलह से भी हो जाएगा और चौबीस से भी हो जाएगा, अड़तालीस से भी हो जाएगा, ठीक है। इतने से होगा हमारा अड़तालीस। अब देखिए दिया है दोनों का हमारा सार धनात्मक गुणनखंड। देखिए एक से भी दोनों कट रहे हैं, दो से कट रहे हैं, तीन से कट रहे हैं, चार से कट रहे हैं, ठीक, छः से कट रहे हैं, इसके बाद हमारा क्या हो जाएगा, बारह से कट रहे हैं। तो अब इन सब का क्या करना है, आपको गुणा करना है। तो जब इन सब का गुणा कर दीजिए, कर देंगे आप लोग, तो हमारा क्या आया था, देखिए दोस्तों, एक आया था, गुणे दो आया था, गुणे तीन आया था, गुणे छः आया था, गुणे बारह आया था। इन सब का यही हमारा यही हो जाएगा सार, ये वाला इतने का मतलब ये वाला इतने का मतलब हुआ, ठीक। इतना जब गुणा करेंगे तो आपका आ जाएगा सत्रह सौ अट्ठाईस, ठीक है। ये समझ आया? सार्वधनात्मक गुणनखंड का मतलब हो जाएगा दोनों का गुणनखंडों में जो क्या का हमारा क्या है, कॉमन है, ठीक। तो आपको आ गया सत्रह सौ अट्ठाईस बराबर, यहाँ पर कितना है, नौ सौ निन्यानवे प्लस नौ गुणे यक्स, तो हमारा हो जाएगा नौ सौ निन्यानवे प्लस नौ गुणे यक्स, यहाँ से इसको घटा लेंगे, नौ से भाग दे देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा दोस्तों। अब बताइए आंसर कितना आ जाएगा, आंसर आपका आ जाएगा दोस्तों इसका इक्यासी। अब इसे घटा लेंगे ना, नौ सौ निन्यानवे से घटाएंगे सत्रह सौ अट्ठाईस, तो हमारा क्या हो जाएगा, देखो इसमें से घटाएंगे तो हमारा आ जाएगा आठ सौ उनतीस, ठीक। देखिए यहाँ से एक हमारा, देखिए नौ सौ निन्यानवे घटाएंगे, ठीक है, तो अट्ठारह में से नौ गए नौ, तो आठ सौ उनतीस आ जाएगा, ठीक दोस्तों, आठ सौ उनतीस नहीं आठ सौ उन्नीस आ जाएगा, ठीक है, घटाएंगे। अब देखिए इसको काट देंगे तो हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, हाँ जब इसको आप घटा देंगे ना तो घटाने के बाद आपका आंसर आपका इक्यासी आ जाएगा दोस्तों। आप घटा करके निकाल लीजिएगा, ठीक है। यहाँ से घटाएंगे तो आपका आंसर सात सौ उनतीस हो जाएगा दोस्तों। हाँ आठ सौ नहीं आएगा दोस्तों, क्योंकि जब सत्रह सौ अट्ठाईस से आप नाइन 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 घटाएंगे तो आपका सात सौ उनतीस आंसर आ जाएगा, और इसको नौ से काटेंगे नौ अठे बहत्तर और नौ एक नौ नौ, हमारा इक्यासी आंसर आ जाएगा, ठीक है। क्लियर हो गया, आगे आंसर ना, आंसर ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर होगा। चलो समझ में आ रहा है ना भैया, तैयारी करते रहिए, तैयारी को मत नहीं छोड़िए, नहीं तो फिर काम गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। चलो देखते हैं हमारा आगे क्वेश्चन नंबर हमारा चालीस है। चालीस क्या लिखा गया है, यदि छब्बीस हज़ार छः सौ उन्यासी को उनतालीस से भाग देने पर तथा उनतीस हज़ार चार सौ पाँच को चौंतीस से भाग देने पर प्राप्त शेषफलों को अठारह से भाग दिया जाए तो शेषफल क्या होगा। अच्छा बताइए, ये क्वेश्चन कठिन है, आपको भाग भाग देने आता होगा तो कर ले जाएंगे। आप भाग देने जिसको उनतालीस से नहीं आता भाई, ये तो भाई बच, आप टीचर बनने जा रहे हो तो इतना तो आपको होना चाहिए, ठीक है। अब जब आप इसको भाग देंगे ना उनतालीस से, उनतालीस से, तो उनतालीस से जब इसको आप भाग देंगे तो इसका शेष आपको आ जाएगा दोस्तों ना, तीन, ये आप लोग कर लेंगे, ठीक। छब्बीस हज़ार छः सौ उन्यासी में, ठीक, आप उनतालीस से भाग देंगे, शेष आएगा तीन। ऐसे जब इसको इसमें भाग दे देंगे, मतलब उनतीस हज़ार चार सौ पाँच में आप चौंतीस से भाग दे देंगे तो आपका शेष आ जाएगा दोस्तों उनतीस। दोस्तों इसका भाग देने का प्रोसीजर लंबा है तो आप लोग भाग दे करके निकाल लीजिएगा। यहाँ तीन आया है उनतीस, दोनों का अंतर निकालिए। उनतीस में से तीन अगर घटा दीजिएंगे आप लोग तो उनतीस माइनस तीन, ठीक है, तो दोस्तों कितना आ जाएगा देखिए उनतीस, उनतीस में से आप तीन घटाएंगे तो हाँ तो दोस्तों देखिए अब कितना आया था आपका, छब्बीस आया था भैया। उनतीस में से अगर तीन घटाएंगे तो छब्बीस आएगा ना, यही आया था ना। उनतीस माइनस तीन बराबर आपका आ गया था छब्बीस। अब छब्बीस में आपको अट्ठारह से भाग देना है, तो ये भाग देने आता है ना, तो लिख लीजिए छब्बीस भागे अट्ठारह, तो अट्ठारह करना अट्ठारह, अट्ठारह आ जाएगा तो आपका शेष कितना आ जाएगा आठ, यही आंसर हो जाएगा। मतलब ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर हो जाएगा। समझ में आया ना? भाग दे लेंगे, निकाल लेंगे आराम से। इस क्वेश्चन को लास्ट में करिएगा एकदम, सब पेपर जब खत्म हो जाएगा पूरा कंप्लीट आप हल कर लेंगे तब इसको लास्ट में करिएगा। चलिए आगे देखिए हमारा इकतालीस नंबर क्वेश्चन क्या है दोस्तों, छत्तीस चौवन साठ का सार सबसे छोटा सार गुणज, मतलब छत्तीस चौवन साठ का लासा। अब लासा लेने आता कि नहीं आता बताइए, आपको लासा लेने नहीं आता है ना, तो आप लोग बताइएगा, हम एक वीडियो आपको स्पेशल बना देंगे कैसे निकालते हैं, ठीक। लासा निकालते हैं आप दो से काटेंगे, तीन से, चार से, पाँच से, छः से काटेंगे तो आपको लासा इसको निकालेंगे तो आपका आ जाएगा पाँच सौ चालीस का लासा आ जाएगा, ठीक। और दिया भागे नब्बे के बराबर, नब्बे से भाग दीजिए, जीरो जीरो कट गया, नौ छः चौवन छः आपका आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। निकाल लेंगे ना क्वेश्चन, आसान है, कठिन नहीं है, बस थोड़ा सा मेहनत करिएगा आसान हो जाएगा, लग जाएगा आपसे आपको। चलो आगे देख लो भैया, ये वाला क्वेश्चन देखो, हाँ ये तो और आसान है। लिखा गया है सोनू के पास पाँच दर्जन टाफियाँ, पाँच दर्जन मतलब बारह, बारह पंचे साठ टाफियाँ हैं, ठीक है, यही होगा ना, पाँच दर्जन, पाँच दर्जन मतलब बारह पंचे साठ टाफी है। चलो भैया साठ टाफी सो, सोनू के पास थी, कोई बात नहीं है, साठ टाफी थी। दिया है इसका एक बटा तीन भाग अमिता को दे दिया, तो एक बटा तीन भाग दे दिए अमिता को साठ का एक बटा तीन, तो मतलब बीस टाफी किसको दे दिए, ये अमिता को दे दिए, ए फॉर अमिता कर दिए, कोई दिक्कत नहीं। दो बटा पाँच भाग अनिल को दे दिए, दो बटा पाँच गुणे साठ कर दो तो बारह पंचे साठ, बारह दूनी चौबीस टाफी किसको दे दिए, किसको दिए, ए अनिल को, ए एन कर दिए, ठीक। और दे दिए एक बटे बारह भाग हमीदा को दे दिए, एक बटे बारह गुणे साठ, तो बारह पंचे साठ, पाँच टाफी किसको दे दिए दोस्तों, ये हमीदा को दे दिए। तो दिया सोनू के पास बची टाफियों की संख्या, सोनू कितना टाफी, बीस टाफी दिए किसको, अनिल को, चौबीस सॉरी बीस टाफी अनीता को, चौबीस टाफी अनिल को, और पाँच टाफी दिए किसको, हमीदा को।
ठीक है, तो 20 और 24, 44, 44, 5, 49, 49 टाफी थी, सबको बांट दिए। और उनके पास 60 टाफी थी, 60 टाफी में से 49 टाफी बांट दी, कितना बची भैया? इसका आंसर बताइए कितना होगा, कर लेंगे ना। अरे 11 आ जाएगा यार, अब ये भी, ये भी नहीं आ रहा है। चलो आगे 43 नंबर क्वेश्चन लिखा है एक, हाँ ये क्वेश्चन मस्त क्वेश्चन है। इसमें देखो इकाई मतलब एक होता है, दहाई मतलब 10 होता है, सैकड़ा मतलब 100 होता है, हजार मतलब 1000 होता है। ध्यान देना इसका, तो जहाँ जो लिखा रहेगा वहाँ वैसा रखोगे, ठीक। जैसे देखो बता रहे हैं, इस क्वेश्चन को बहुत लोग गलत कर देते हैं। क्या लिखा है, 112 इकाई, 1 1 2 इकाई का मान 1, ठीक, 112 इकाई हो गया। इसके बाद दिया है 12,000, 12,000 दिया है, 112 इकाई, और इसके बाद हमारा 12,000, ठीक, तो 12,000 हमारा हो जाएगा प्लस 12 गुणे 1000, क्योंकि हज़ार जगह पर क्या रखेंगे 1000, प्लस, प्लस नहीं, यहाँ पर बराबर लिखा है 11,012 प्लस यक्स, और दहाई की जगह पर क्या हो जाएगा 10। अब इसको आपको करना है, इसमें गुणा कर लो, कर लेना, इसमें इसका गुणा कर लेना, इसको इसको घटा लेना, यहाँ यक्स का मान निकाल लेना, आंसर कितना आ जाएगा। आपको आंसर लगा करके इसको कमेंट करना है भैया, आंसर लगा करके कमेंट करना जरूर। इसका आंसर जानते हैं कितना हो जाएगा, 110 हमारा आंसर हो जाएगा। लगा लेना जरूर, इसको कॉपी में हल कर लेना, क्वेश्चन कठिन नहीं है, ठीक है। चलो कुछ अपने से भी कर लिया करो, सब कुछ हम ही बता देंगे थोड़ी ना। चलो देखो एक लिखा हमारा 44 नंबर क्वेश्चन, एक ही साइज की बो की 23 बोतलों में 51 लीटर और 750 मिलीलीटर दूध भरा है, भरा जाता है, ऐसी 16 बोतलों में दूध की मात्रा कितनी है ये बताइए। आपको दिया है 51 लीटर और 750 मिलीलीटर 23 बोतल भरा जाता है, ये समझिए यहाँ से देखिए, इसका मतलब ये है कि 23 बोतल में आपका दूध कितना भरा गया, 51 लीटर और 750 मिलीलीटर। तो बोला 16 बोतल में कितना भरा जाएगा, तो एक बोतल में कितना हो जाएगा, 51 लीटर 750 मिलीलीटर बटे 23 और गुणे, अगर 16 में निकालेंगे, देखिए एक, एक हो जाएगा यहाँ पर, एक में अगर 16 में निकालेंगे दोनों तरफ 16 से कर देंगे गुणा, तो ये 16 से गुणा करने पे यहाँ 16 से गुणा कर दीजिए, काट दीजिए, जितना आ जाएगा आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों। इसका आंसर आपका आ जाएगा 36 लीटर, ठीक है दोस्तों, कितना आ जाएगा 36। आपको इसको काट करके लगाइएगा, सर सॉल्व करिएगा, देखिए इक्यावन दशमलव सात पाँच शून्य लिखिएगा बटे, कैसे आएगा आपको पता चला ना, 23 और गुणे 16, इसको हल करिएगा, आपका आंसर आ जाएगा 36 लीटर। अब इतना तो आंसर हल करने आ जाएगा ना, चलो कर लीजिएगा। चलो भैया आगे 44 नंबर हो गया, 45 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। हाँ लिखा है पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, किसी मानचित्र पर एक बटे दो सेंटीमीटर की दूरी भूमि पर 200 किलोमीटर की दूरी को निरूपित करती है। यदि भूमि पर दो नगरों के बीच की दूरी 1800 किलोमीटर है तो 1800 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है तो मानचित्र पर उनको दूरी हो गई है। दिया है एक बटा दो सेंटी, एक बटा दो बराबर हमारा हो जाएगा 200, ठीक है, मतलब 200 किलोमीटर बराबर एक बटा दो सेंटीमीटर, तो 1800 किलोमीटर बराबर कितना हो जाएगा? कुछ नहीं यार, इसमें हमारे इसको 18 बना दो ना, 18 नौ से गुणा इधर कर दो, 9 से गुणा इधर कर दो, ठीक है, तो 9 से गुणा करेंगे इधर हमारा 1800 से 1800 किलोमीटर आ जाएगा, इधर हमारा हो जाएगा नौ गुणे एक बटे दो, नौ बटे दो, तो हमारा हो जाएगा कितना, साढ़े चार मीटर, ठीक है। नहीं समझ आया ना, देखो बता रहे हैं आसानी से। लिया है एक बटे दो सेंटीमीटर बराबर दो दो सौ किलोमीटर। अब इस किलोमीटर को हमारा अठारह सौ बदलने के लिए नौ से गुणा कर दोगे इधर, इधर नौ से भी इधर गुणा कर दो, तो नौ बटे दो को हल कर दोगे तो आपका आ जाएगा साढ़े चार सेंटीमीटर। ऑप्शन नंबर थ्री सही आंसर हो जाएगा, खत्म। आगे देखो, अब थोड़ा फास्ट चलेंगे दोस्तों, न्यूमेरिकल खत्म हो गया। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है, तो हमारा कौन सा सही नहीं है बताइए इसका आंसर। एक मिलीलीटर एक लीटर का शतांश होता है, ठीक, एक मिलीलीटर एक एम एल बराबर कितना होता है भाई? एक एम एल बराबर होता है एक बटे एक हज़ार लीटर, और यहाँ दिया एक शतांश होता है भैया, ये नहीं होता है, एक हमारा शतांश नहीं होता, एक हजारवां हिस्सा होता है, ठीक ठीक। एक लाख बराबर एक सौ हज़ार सही है, एक करोड़ बराबर एक लाख सौ के एक वर्ग सेंटीमीटर एक मीटर का शतांश, यहाँ हजारवां भाग होगा, ठीक, यहाँ हमारा हजारवां होगा, तो यही हमारा गलत आंसर हो जाएगा। समझ में आया? चलो आगे भैया देख लेते हैं। हम्म, ये क्वेश्चन थोड़ा इसमें टफ टफ क्वेश्चन दिए गए थे दोस्तों, थोड़ा समझने की कोशिश करिएगा। आगे देखिए सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, एक घनाकार बक्सा तेरह सेंटीमीटर लंबा, ग्यारह सेंटीमीटर चौड़ा, नौ सेंटीमीटर ऊंचा है। एक घनाकार बक्से की भुजा, घनाकार बक्से की भुजा बारह सेंटीमीटर है। तनु इन बक्सों को एक सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर भुजा वाले घन, भुजा वाले तीन हजार साठ घन पैक करना चाहती है, तो उन घनों की संख्या क्या हो जो इनमें नहीं पैक हो पाएंगे। मतलब क्या था, एक ठो बक्सा था इतना बड़ा, ठीक, ये घनाकार बक्सा था, एक बक्सा हो गया, इसकी लंबाई तेरह, ये लंबाई तेरह ग्यारह नौ हो गई, एक हो गया। दूसरा का एक ठो क्या था, एक घन है, ठीक है, एक घन हो गया। तनु क्या है, इन दोनों में जो है एक एक वर्ग मीटर वाला, एक एक वर्ग, एक एक घन सेंटीमीटर भुजा वाला घन भरना चाहती सब में, तो और घन की संख्या कितना है, तीन हज़ार साठ है, तो कितना घन इसमें आ जाएगा और कितना घन शेष बचेगा आपको बताना है। तो क्या करें, इन दोनों का आयतन निकाल लीजिए और जोड़ लीजिए, जो और जोड़ने के बाद तीन हज़ार साठ में से घटा लीजिए। तो कैसे निकालेंगे, देखो इसका आयतन निकालने के लिए क्या करेंगे, घनाभ का आयतन क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई, तो हमारा हो जाएगा लंबाई तेरह, चौड़ाई गुणे ग्यारह और गुणे नौ, ठीक है, तेरह गुणे ग्यारह गुणे नौ। अगर इसको हमारा निकाल लेंगे तो आपका आ जाएगा कितना, बारह सौ सत्तासी, गुणा कर लीजिएगा बारह सौ सत्तासी आंसर आ जाएगा। ठीक, उसी प्रकार से आप यहाँ पर देखो घन का भी आप निकालेंगे। देखो ये घनाकार बक्सा है बारह सेंटीमीटर भुजा वाला, तो घनाकार का निकालेंगे तो बारह गुणे बारह गुणे का बारह या बारह का क्यूब होता है, एक का क्यूब, तो बारह का क्यूब करेंगे तो बारह सौ हमारा हो जाएगा, सत्रह सौ अट्ठाईस इसका होता है दोस्तों। क्या होता है, बारह क्यूब हमारा होता है सत्रह सौ अट्ठाईस। अब इन दोनों को जोड़ करके हमारा क्या किसमें से घटा लेंगे, तीन हज़ार साठ में से घटा लेंगे, तो लिखेंगे तीन हज़ार साठ, ठीक है, यहाँ से दोस्तों ऐसे लिख लेंगे, देखिए तीन हज़ार साठ माइनस ब्रैकेट में लिख लेंगे बारह सौ सत्तासी माइनस सत्रह सौ, सॉरी प्लस सत्रह सौ अट्ठाईस, ये जो हमारा आ जाएगा आंसर हो जाएगा दोस्तों। अब इसको हल कर लेंगे तो आपको आंसर निकल कर आएगा पैंतालीस। ठीक, पैंतालीस मतलब ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर करना, निकाल लेंगे। पहले क्या करेंगे, घनाभ का आयतन निकाल लेंगे, हो गया। फिर एक इस वाले घनाभ का आयतन निकालेंगे, हो गया। फिर घन का आयतन दोनों को जोड़ करके तीन हज़ार साठ में से घटा लीजिएगा, आपको जितना आ जाएगा आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया। चलो अड़तालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या है। किसी आयत की लंबाई तथा चौड़ाई क्रमशः अड़तालीस सेंटीमीटर और इक्कीस सेंटीमीटर है। किसी वर्ग की भुजा इस आयत की लंबाई की दो तिहाई है। तो वर्ग की भुजा ए मान लीजिए, आयत की लंबाई अड़तालीस का दो तिहाई है, अड़तालीस गुणे दो बटे तीन, तीन से काट देंगे, सॉरी दोस्तों दोबारा हम लोग कर लेते हैं, अड़तालीस गुणे दो बटा तीन, तीन से काट देते हैं, तीन से काट देंगे सोलह, और सोलह दूना हमारा कितना हो जाएगा, देखिए सोलह दूना आपका कितना हो जाएगा बत्तीस, तो बत्तीस सेंटीमीटर आपका क्या आ जाएगा, देखिए वर्ग की भुजा आ जाएगी, क्योंकि दिया ना किसी वर्ग की भुजा आयत की लंबाई की दो तिहाई, इसके वर्गों के इसके क्षेत्रफलों का योग क्या होगा, मतलब आयत और वर्ग के क्षेत्रफल को जोड़ना है। तो आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई, तो लंबाई चौड़ाई हो जाएगा, लंबाई अड़तालीस है और गुणे इक्कीस, आयत का क्षेत्रफल ये इक्कीस, इक्कीस दोस्तों आयत का क्षेत्रफल ये हो जाएगा, और प्लस वर्ग का क्षेत्रफल हमारा क्या हो जाएगा बत्तीस की घात दो। ठीक, अब अड़तालीस गुणे इक्कीस करेंगे तो आपका आ जाएगा एक हज़ार आठ, और बत्तीस को जो करेंगे तो एक हज़ार चौबीस आ जाएगा। ठीक है, और इसका दोनों को जोड़ देंगे तो आपका आ जाएगा दो हज़ार बत्तीस, ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर हो जाएगा। जोड़ लेंगे ना, तो यही से यही क्वेश्चन था, कठिन क्वेश्चन नहीं था दोस्तों, आसान ही क्वेश्चन था। आगे देख लीजिए उनचास नंबर क्वेश्चन है हमारा, छः सौ बत्तीस, सॉरी दोस्तों गुणनफल छः सौ बहत्तर गुणे छत्तीस गुणे पच्चीस बराबर है। तो अब इसका गुणनफल करना है, कितना आपका आंसर आ जाएगा इसमें आपको बताना है। देखो इसको कैसे गुणा होगा हम बताते हैं। अब देखो गुणा करने का तरीका क्या होता है, यहाँ पर छः सौ बहत्तर लिखा है गुणे छत्तीस, अब देखो उस पच्चीस को हम लिख सकते हैं सौ बटे चार, क्या लिख सकते हैं सौ बटे चार, चार से काट देंगे चार नवा छत्तीस। ठीक, अब नौ से गुणा कर दिए, नौ दूना अट्ठारह और नौ अठे बहत्तर, नौ सौ तिरसठ, और तिरसठ तिरसठ हमारा हो जाएगा, तिरसठ एक चौंसठ हो जाएगा, फिर नौ छक चौवन, ठीक दोस्तों नौ छके चौवन और चौवन छः कितना हो जाएगा दोस्तों साठ, ठीक, साठ अड़तालीस डबल जीरो ये आपका गुणा करने पर सबका आंसर आ जाए। अब इन सभी में सबको जो गुणा करेंगे जिसका आंसर आपका इतना आ जाएगा वही आंसर हो जाएगा। देखिए कैसे लिखा गया है, एक सप्ताह में सेकंडों की संख्या, पहले एक सप्ताह में कितने दिन होते हैं सात, ठीक है, एक सप्ताह में कितने दिन होते हैं सात। इसके बाद एक सप्ताह में कितने दिन होते हैं सात, और कितने घंटे होते हैं हमारा चौबीस, ठीक है, और चौबीस घंटों को आप मिनट में बदलेंगे तो साठ गुणे मिनट नहीं सेकंड बदलेंगे साठ गुणे साठ। अब इसका गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, ठीक, अब इसका गुणा करेंगे दोस्तों तो हमारा इसका देखिए इसमें गुणा कर दीजिएगा तो इसका आप गुणा करेंगे तो आपको पक्का जितना अभी गुणा किए थे साठ अड़तालीस डबल जीरो इसका आंसर आ जाएगा, यही हमारा पहला वाला ही आंसर होगा इसका सही, ठीक है। इसको आप निकाल लेंगे पहला वाला आंसर हो जाएगा, ठीक है, निकाल लेंगे ना। चलो भैया आगे आगे देख लीजिए, ये भी क्वेश्चन अपने को दमदार क्वेश्चन है दोस्तों। जब ता, ताज़ा मछलियों को सुखाया जाता है तो उसका भार एक तिहाई रह जाता है। राखी 2709 किलोग्राम ताज़ा मछली सत्ताईस रुपये प्रति किलोग्राम की दर से खरीदी और उन्हें सुखाने के पश्चात 97.5 रुपये प्रति किलोग्राम की दर पर बेच दी, उसका कुल लाभ कितना हुआ। ठीक है दोस्तों, अगर आपको मैथ बोरिंग लग रहा हो तो इसको वीडियो को आगे बढ़ा करके आप इन्वायरमेंट देख सकते हैं, हिंदी देख सकते हैं, ठीक है। चलो आप देख लीजिए क्या है कि हमारा सत्ताईस सौ नौ किलोग्राम था, ठीक है, सत्ताईस सौ नौ नौ किलोग्राम मछली था, सत्ताईस रुपये के हिसाब से अगर खरीदेगी वो तो कितना पैसा खर्चा करिए, पैसा खर्चा करिए दोस्तों वो seven three one four three rupees, ठीक, इतना खर्चा करिए। अब दोस्तों मछली खरीदी थी तो मछली क्या थी, नम थी, मतलब मछली क्या थी, सूखी नहीं थी। अब मछली को जब सुखवा देगी तो सत्ताईस सौ नौ किलोग्राम मछली को सुखवाएगी तो उसका वेट एक बटा तीन हो जाएगा। एक बटा तीन मतलब क्या हो जाएगा, तीन, सॉरी दोस्तों यहाँ पर हम गुणा किए थे आपका मल्टीप्लाई किए था, मल्टीप्लाई किए थे आप सत्ताईस सौ सत्ताईस सौ नौ गुणे सत्ताईस, तो आपका आया था दोस्तों कितना आया था, seven three one four three, ठीक है, इतना आया था, तिहत्तर हज़ार एक सौ तिरालीस रुपया का मछली खरीदी। सुखवाई तो हमारा कितना था, सत्ताईस सौ नौ गुणे एक बटे तीन, तो तीन नवा सत्ताईस शून्य तीन, मतलब नौ सौ तीन किलोग्राम मछली उसके पास बची। अब इस मछली को 97.5 किलो रुपये के हिसाब से बेचेगी तो करेंगे नौ सौ तीन गुणे नब्बे नाइन्टी सेवन पॉइंट फाइव। अब अगर गुणा करके आप लोग आंसर निकालेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा, आ, हमारा आंसर आ जाएगा दोस्तों अट्ठासी हज़ार बयालीस दशमलव पाँच रुपये। अब देखिए अट्ठासी हज़ार क्या तिहत्तर हज़ार एक सौ तिरालीस में हमारा खरीदी थी, अट्ठासी हज़ार चार सौ, अट्ठासी हज़ार बयालीस दशमलव पाँच रुपये में बेची, तो दोनों को अंतर जो हमारा निकाल लेंगे तो ये हमारा अंतर, अंतर आंसर आ जाएगा। तो अंतर हमारा कितना, कितने का फ़ायदा हुआ दोस्तों, तो फ़ायदा हो जाएगा चौदह हज़ार आठ सौ निन्यानवे दशमलव पाँच रुपये का। अंतर कर लेंगे ना। चलो भैया आगे आगे देख लीजिए, एक क्वेश्चन और हमारा है ये, जूही साइकिल द्वारा सोलह किलोमीटर की दूरी पंद्रह घंटे की चाल से, स्कूटर द्वारा बीस किलोमीटर की दूरी, दूरी पचास किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से और कार द्वारा पचास किलोमीटर की दूरी साठ किलोमीटर, किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से तय की। इन दूरियों को तय करने में कुल लगा समय या मिनट कितना था। अब देखो एक बराबर होता हमारा चाल, समय बराबर दूरी बटे चाल, तो दूरी हमारा कितना है, देखो दूरी हमारा सोलह किलोमीटर था, पंद्रह के हिसाब से गई थी, तो कि निकाल लो भैया सोलह बटे पंद्रह। अब मिनट निकालना ये हमारा घंटा में आएगा, मिनट निकालना इसमें साठ से कर दे गुणा हमारा, ठीक है, प्लस आगे देख लीजिए हमारा यहाँ पर देखिए बीस किलोमीटर पचास के हिसाब से गई थी, बीस बटे पचास गुणे साठ, ठीक। आगे देख लीजिए प्लस यहाँ देखिए यहाँ पर आपका आ जाएगा, यहाँ से देखिए आप <clears throat> पचास किलोमीटर साठ किलोमीटर प्रति घंटा के पचास बटे साठ और गुणे साठ, तो ये साठ से साठ कट गया, ये साठ साठ आपका कटा, ये जीरो से जीरो कटा, ठीक है, ये पंद्रह से पंद्रह चौका साठ आया आपका, सोलह चौका आ जाएगा चौंसठ। यहाँ पर, यहाँ पर दोस्तों क्या आ जाएगा देखेंगे, यहाँ पर आ जाएगा आपका चौंसठ, ठीक, ये इसका गुणा ये चौंसठ, और यहाँ देखिए पाँच चौके बीस और छः चौके चौबीस, प्लस यहाँ आ जाएगा आपका चौबीस और यहाँ आपका आ जाएगा प्लस पचास, और सबको जोड़ देंगे आपका एक सौ अड़तालीस मिनट आपका आंसर आ जाएगा दोस्तों, एक सौ अड़तीस मिनट। तो हमारा इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। कैसे आया आप निकाल लेंगे ना, देखिए कैसे आया निकालेंगे तो हमारा चाल बराबर होता है, सॉरी दोस्तों समय बराबर होता है दूरी बटे चाल, तो हमारा दूरी जो था दूरी बटे दूरी सोलह किलोमीटर था बटे पंद्रह कर दिए गुणे साठ कर दिए दिए प्लस आगे दूरी बीस किलोमीटर था बटे पचास कर दिए गुणे साठ कर दीजिए, आगे दूरी हमारा कितना था पचास किलोमीटर था बटे साठ कर दीजिए, कर दिए गुणे साठ कर दिए, क्योंकि हमको सबको मिनट में करना था। अब जब सबको हल कर लेंगे तो हमारा आंसर एक सौ अड़तीस मिनट आ जाएगा, ठीक, ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, हल कर लेंगे ना। चलो भैया आगे देख लेते हैं। आगे देखिए हमारा क्या है, एक संख्या का दशमलव निरूपण समझाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी पूर्व जानकारी का ज्ञान होना चाहिए। तो जानकारी का ज्ञान क्या होना चाहिए दशमलव निरूपण करने के लिए ना, स्थानीय मान का उसको ज्ञान होना जरूरी है। ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा दोस्तों। थोड़ा हम जल्दी फास्ट कर कंप्लीट करेंगे। आगे देखिए अंक गणित की चाल चार मूलभूत प्रक्रियाएं क्या क्या हैं, ठीक है, चाल चार जो हमारे मूलभूत प्रक्रियाएं हैं, योग, व्यवकलन, गुणा और भाग, जोड़ घटा गुणा भाग आप लोग पढ़े होंगे बचपन में, सबसे पहले ही पढ़ाते हैं, सब लोग पढ़े होंगे। आगे देखो <clears throat> कक्षा दो में विद्यार्थियों को एक शिक्षक योग जोड़ सिखा रहे हैं, निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति सर्वाधिक अनुसरण है? तो सबसे पहले क्या अनुसरण करेगा भैया? सबसे पहले ये अनुसरण करेगा तो हमारा योग जो जोड़ सिखाएगा वो अपने कहानी के माध्यम से बताएगा। नहीं बोलते हैं कि हम ये थे, तुमको चार टॉफ़ी वो दे दिए, दो टॉफ़ी ये दे दिए, तुम्हारे पास कितना हो गया, वही बोलते हैं शाब्दिक प्रश्नों के द्वारा प्रस्तुत कराया जाता है सबसे पहले योग को। ठीक है, समझ में आ रहा है ना? आगे देखिए पचपन नंबर क्वेश्चन क्या है, कक्षा दो के शिक्षक ने योग जोड़ के निम्नलिखित शाब्दिक प्रश्न विद्यार्थियों को हल करने हेतु दिया। क्या दिया है? एक टोकरी में पांच सेब हैं और उसमें सात एवं उसमें सात और डाल दिए गए, अब टोकरी में कितने सेब हैं? इस प्रकार का शाब्दिक प्रश्न निम्नलिखित में से किस मॉडल श्रेणी से संबंधित है? पृथक्करण, योग्य पुनरावृत्ति, समुच्चयन, संवर्धन। तो हमारा हो जाएगा इसका समुच्चयन आंसर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जब किसी चीज़ का भंडार, देखिए पांच सेब था, मतलब कोई भी चीज़ होगा जब जब जो जो चीज़ स्टोर करके रखा होगा तो हमारा समुच्चय वहाँ पर हो जाता है, एग्रीगेशन हो जाता है। ठीक है दोस्तों, चलो आगे देख लेते हैं। छप्पन नंबर क्वेश्चन है, मैथ भी हमारा कंप्लीट होने वाला है। गणित की में त्रुटियों की एक महत्वपूर्ण भूमिका या कथन है, क्या है? क्या कथन देख लीजिए। गलत क्योंकि त्रुटियां लापरवाही दर्शाती हैं, सही क्योंकि यह बोध कराती हैं कि बच्चे गणित के उदाहरण से किस प्रकार की अवधारणा की किस प्रकार रचना करते हैं, सही क्योंकि ये विद्यार्थियों को उनके प्राप्तांकों के बारे में फीडबैक देती हैं, गलत क्योंकि गणित में त्रुटियों का कोई स्थान नहीं है। भैया ये हमारा ऑप्शन नंबर सेकंड। भाई गलत गलती तो सबसे होती है यार, गलती हमसे भी होती है आपसे भी होती होगी, तो हमारा ऑप्शन नंबर सेकंड इसका सही आंसर हो जाएगा। चलो आगे देखो सत्तावन नंबर क्वेश्चन। भैया अगर आप बोर हो गए हो तो थोड़ा सा आप वीडियो को पॉज कर लीजिए, टहल घूम करके दोबारा देखिए आराम से, लेकिन क्वेश्चन को समझ में आना चाहिए दोस्तों आपको। मेरा मकसद है क्वेश्चन एक एक चीज़ आपको क्लियर हो। क्या कक्षा चार के विद्यार्थियों को समझाने के लिए कि एक बटा दस एक बटा सौ से बड़ा है, निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षण अधिगम सामग्री टीएलएम सर्वाधिक उपयुक्त है? तो इसके लिए क्या होना चाहिए दोस्तों, इसके लिए संख्या चार्ट आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट होगा। ठीक, चलो आगे देख लीजिए भैया, हमारा उनसठ अट्ठावन नंबर क्वेश्चन क्या है कि दो या दो से अधिक दो या दो से अधिक दो विमाओं वाली वस्तुओं के मापों क्षेत्रफलों की तुलना के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक सर्वाधिक उपयुक्त है? तो एक सा सर्वाधिक उपयुक्त हमारा हो जाएगा क्या, प्रेक्षण, ऑब्जर्वेशन से जो है बच्चे अच्छी तरह से सीख लेंगे इसके बारे में। ठीक, आगे देख लीजिए क्या है उनसठ नंबर क्वेश्चन, प्राथमिक स्तर पर गणित की पहेलियां मदद करती हैं। तो गणित की पहेलियां दोस्तों किस प्रकार की मदद करती हैं? बच्चों को समस्या सुलझाने में और कौशल को प्रोत्साहित करने में। <clears throat> आगे देख लीजिए, गणित संचारण का उल्लेख करता है समस्याओं को सुलझाने की क्षमता, गणित में प्रश्नोत्तरी में भाग लेने का कौशल, गणित कक्षा कक्ष में बोलने की क्षमता या गणित के विचारों को समाहित और संगठित करने की क्षमता। तो हमारा ये हमारा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, फोर्थ इसका सही आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों अब हमारा इसका भैया मैथ का भी काम हो गया तमाम। अब हम करेंगे पर्यावरण, बहुत फास्टली ख़त्म करेंगे, बहुत एकदम फास्ट दोस्तों पढ़ेंगे थोड़ा सा, क्योंकि हमारा वीडियो बहुत लंबा हो गया है वैसे ही। चलो अब देखो भैया इकसठ नंबर क्वेश्चन हमारा क्या है, बहुत फास्टली ख़त्म करेंगे, ध्यान दीजिएगा दोस्तों। देखा कक्षा पाँच की शिक्षिका एक एल्युमिनियम फाइल लेती है और पानी में डाल देती है, एवं दिखाती है कि वह ऊपर तैरता है। फिर वह फाइल को मोड़कर जोर से दबाती निचोड़ती है और फिर से पानी में डाल डालती है तथा शिक्षार्थियों को दिखाती है कि वह डूबता है। बाद में वह शिक्षार्थियों को यह सोचने और कारण देने के लिए कहती है कि ऐसा क्यों हुआ। इस प्रकार का उत्तर देने में निम्नलिखित में से कौन सा प्रक्रमण कौशल का प्रयोग किया जाएगा। इन सब में क्या हो रहा था, बच्चे क्या करते, वर्गीकरण करेंगे, मापन करेंगे, परिकल्पना करेंगे, अवलोकन करेंगे, क्या करेंगे दोस्तों। तो बच्चे क्या देख ही तो रहे थे ना, कोई भी चीज़ अगर आप देखेंगे तो उसके आप क्या करेंगे, आप ऑब्जर्वेशन करेंगे। क्लियर हो गया ना, कल ले जाएंगे आंसर ना। आगे देखिए बासठ नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, थोड़ा फास्टली खत्म करेंगे। क्या है, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण शिक्षा शास्त्र से के संदर्भ में सिवाय डैश के निम्नलिखित सभी वांछनीय अभ्यास हैं। क्या किसके सिवा हमारा वास्तविक अवलोकन के स्थान पर पुस्तकीय ज्ञान की श्रेष्ठता की श्रेष्ठता को स्वीकार करने के सिवाय हमारा सभी, ये भी सही हो जाएगा, ये भी सही हो जाएगा, ये भी, लेकिन हमारा ये वाला ऑप्शन गलत है और जो गलत है वही हमारा बताना है सही। देखिए दोस्तों इसमें लिखा निगेटिव सेंटेंस, सिवाय मतलब इन चारों चारों में से एक हमारा सेंटेंस जो है जो नहीं चटका रहा है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखिए तिरसठ नंबर क्वेश्चन क्या है, महेश कक्षा चार के शिक्षक हैं, वे वृक्ष संरक्षण की अवधारणा पर शिक्षार्थियों को संवेदनशील बनाने के लिए योजना बनाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक गतिविधि इस उद्देश्य से सर्वाधिक उपयुक्त है? ठीक है, तो सबसे अधिक हमारा क्या हो जाएगा, उनको सबसे ज़्यादा अगर जो है पौधे के संरक्षण के बारे में, वृक्ष संरक्षण के बारे में बताना चाहते हैं तो क्या करेंगे, एक पौधे को अपनाने और उसका पोषण करने के लिए प्रत्येक प्रत्येक विद्यार्थी को क्या करेंगे, अभिप्रेरित कर देंगे, तो इससे बच्चे ज़्यादा सीखेंगे। चलो आगे देखिए चौंसठ नंबर क्वेश्चन हमारा क्या है, पर्यावरण अध्ययन में बच्चे शिल्पकला और चित्रकला को समूह में सीखना विशेष रूप से पसंद करते हैं, क्योंकि क्योंकि क्यों होता भैया, क्योंकि हमारा यह सहपाठी अधिगम को बढ़ावा देता है, सही है, सामाजिक अधिगम को बेहतर बनाता है, सही है, बच्चों की सृजनात्मकता की प्रशंसा की जाती है और वे खुश होते हैं, तो वे खुश होते हैं वह उनके प्रति प्रेरित भी होते हैं, सही है। हमारा ऑप्शन नंबर चार गलत है, तो ए बी सी इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा। आगे देखिए पैंसठ नंबर क्वेश्चन क्या है, प्रयोग करना आकलन का एक संकेतक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रयोग करने संबंधी संकेतक का आकलन करने का सबसे उपयुक्त तरीका है?
ठीक है, तो प्रयोग करने का सबसे उपयुक्त तरीका हमारा हस्तप्रयोग। भैया हाथ से कोई काम करेंगे ना तभी वो सबसे अच्छा होगा। भाई सृजनात्मक लेखन नहीं होगा, निर्देशन प्रदर्शन नहीं होगा, चित्र पठन नहीं होगा। हमारा ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। चलो छियासठ नंबर क्वेश्चन देखिए, प्राथमिक कक्षाओं में शिक्षार्थियों के पास अनेक प्रकरणों में अनेक वैकल्पिक अवधारणाएं अवधारणाएं होती हैं, जैसे सजीव, निर्जीव, जल चक्र, पौधे आदि। इन वैकल्पिक अवधारणाओं के स्रोत हो सकते हैं। कौन कौन से स्रोत? परिवार और समुदाय, पाठ्य पुस्तकों एवं अन्य पुस्तकें, बिल्कुल सही है। शिक्षक नहीं, हमारा कविताएं एवं कहानियाँ। तो इसका ए बी डी आंसर सही हो जाएगा। शिक्षक इसका स्रोत नहीं है। ठीक, शिक्षक क्या है? फैसिलिटेटर, शिक्षक उसके बारे में अवधारणा देते हैं, स्रोत नहीं होते हैं दोस्तों। ठीक है, चलो आगे देखते हैं। सड़सठ नंबर क्वेश्चन हमारा क्या है कि कक्षा कांच के जार तथा बोतलों को उनमें अचार भरने से पूर्व सूर्य की धूप में, में अच्छी तरह से सुखाया जाता है। क्यों? क्योंकि नमी को पूर्णतः हटाने के लिए। इसको, इस सबको आपको पता होगा आंसर। ठीक, आगे देखें अड़सठ नंबर क्वेश्चन हमारा है, रेनू की दादी उसे एक कुआं दिखाते हुए बताती हैं कि पंद्रह बीस वर्ष पहले कुएं में पानी था, लेकिन अब यह पूर्णतः सूख गया है। कुएं में पानी सूखने के क्या कारण हो सकता है? बताइए आंसर क्या है। ये वाला देखिए, पेड़ों, कुएं तथा उनके आसपास की स्थान की मिट्टी अब सीमेंट से मिट्टी को अब सीमेंट से ढक दिया गया है। आसपास के इलाके में बहुत सारे बोरिंग पंप लग गए हैं। प्रत्येक व्यक्ति के घर में अब नल होने के कारण कुएं का कुएं का कोई उपयोग नहीं करता। सूखने से, से रिलेटेड दोस्तों ये नहीं है, तो हमारा ए और बी इसका सही आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर हो जाएगा। चलो भैया आगे देखते हैं, हमारा सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, बगुला भैंस पर बैठता है क्यों? क्योंकि हमारा बगुला और भैंस क्या है, एक दूसरे के सहजीवी हैं। मतलब बगुला पर जो है भैंस पर इसलिए बैठता है कि भैंस में जो कीड़े होते हैं छोटे छोटे उसको वो खाता है। ठीक, चलो आगे सत्तर नंबर क्वेश्चन हमारा क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा जड़, कौन सा कार्य, सॉरी दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा, निम्नलिखित में से जड़ का कौन सा कार्य पौधे के लिए नहीं है? ह्यूमस उपलब्ध कराना, पौधे को सहारा देना, खनिज तथा जल तथा खनिजों का अवशोषण करना, भोजन संरक्षण, भोजन भंडार संचित संचित करना। तो ये हमारे ह्यूमस उपलब्ध करना, हमारा कराना, हमारा पौधे जो है जड़ का कार्य नहीं। ह्यूमस में दोस्तों होता है नमी। नमी कौन प्रोवाइड करता है? नमी जो है मिट्टी, मिट्टी में पानी डालेंगे ना, नमी मिलता है आपको, तो नमी हमारा मिट्टी प्रोवाइड करती है। आगे इकहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए, कर्णम मल्लेश्वरी के विषय में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। चलो आगे एक नंबर कथन देखिए क्या है, वही अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त भारोत्तोलक वेट लिफ्टर सही है। वे कर्नाटक की हैं? नहीं भैया, वे आंध्र प्रदेश की हैं। वैसे विशेष देखा जाए तेलंगाना की हैं, लेकिन दोस्तों आपके जो एनसीईआरटी में क्लास फिफ्थ में दिया है उसमें दिया है कि जो है तेलंगाना दिया है, लेकिन आंध्र प्रदेश भी कहीं कहीं आ जाता है, तो दोनों आपका सही हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए हमारा सी वाला कि वे अपने नाम बहुत सारे रिकॉर्ड बनाई हैं। वह 130 किलोग्राम तक भार उठा सकी थी, बिल्कुल सही है। जब वह बारह वर्ष की थी तभी से भार उठाने का अभ्यास करने लगी, बिल्कुल सही है। उसने भारत, ये जो है भारत के बाहर बहुत से ढेर सारे लगभग 25 या 26 गोल्ड मेडल जीत चुकी हैं, ठीक। तो हमारा इसका ए सी डी अर्थात हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखिए बहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है कि सीढ़ीदार कुएं अथवा बावली बावड़ी से संबंधित निम्नलिखित से निम्नलिखित कुछ कथन दिए गए हैं। क्या दिए गए हैं? ये वाला देखिए हमारा कथन है कि वे जल संरक्षण तथा जल भंडारण तथा संरक्षण की पारंपरिक व्यवस्था है। वे सामुदायिक स्रोत के रूप में, सॉरी दोस्तों, सामुदायिक स्रोत के रूप में उनका प्रयोग होता था, बिल्कुल सही है। उनका निर्माण मुख्यतः वर्षा रहित राज्यों में होता था, बिल्कुल सही है। उनमें केवल संशोषित संदूषित जल होता, गलत है। तो हमारा ए बी सी इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। चलो दोस्तों इसको जल्दी खत्म करते हैं। देखिए वर्ली एक पारंपरिक कला है, ठीक है। वर्ली नामक वर्ली नामक स्थान किस राज्य में है? तो वर्ली हमारा जो है एक जनजाति है दोस्तों, ये हमारा पश्चिमी घाट में पाई जाती हैं। तो अब देखिए पश्चिमी घाट हमारा पश्चिमी घाट पर कौन सा प्रदेश है? देखिए तो पश्चिमी घाट पर हमारा है महाराष्ट्र। तो जो वर्ली जनजातियाँ पाई जाती हैं वो दोस्तों पाई जाती हैं आपके महाराष्ट्र में। आगे देखिए चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है, तमिलनाडु के निकटवर्ती या समीपवर्ती राज्य कौन से हैं? तो केरला, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश। अगर मैप आप लोग नहीं रखे हैं तो कॉपी के जो है अपने मोबाइल में एक फ़ोटो मैप का डाउनलोड कर लीजिए और उसको डेली जो है एनालिसिस करिए, तो आपको मैप से रिलेटेड जानकारी मिल जाएगी। क्योंकि मैप से दो नंबर तक क्वेश्चन पूछ लेता है, दो से तीन नंबर क्वेश्चन बन जाता है आपका। अब देखिए हमारा पचहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किसकी सुनने की गति इतनी तीक्ष्ण होती है कि वह वायु के से पत्तों के हिलने की ध्वनि और घास पर किसी जानवर के चलने की ध्वनि का अंतर कर सकता है? इसका नाम हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, इसका हो जाएगा चार, बाघ। बाघ जो है अंतर कर सकता है और बाघ का गुर्राना तीन किलोमीटर तक आप लोग सुन सकते हैं। कई चीज़ें बाघ के बारे में दिया गया है दोस्तों, ठीक है। चलिए आगे, जब कोई व्यक्ति ट्रेन द्वारा अहमदाबाद से केरल की यात्रा करता है तो वह अनेक सुरंगें पार करता है। ये सुरंगें डैश पर्वतों में हैं। तो अब अहमदाबाद जा रहा है दोस्तों, तो हमारा क्या हो जाएगा? विंध्याचल पर्वत नहीं होगा, पूर्वी घाट नहीं होगा, अरावली पर्वत नहीं होगा, हमारा पश्चिमी घाट को पार करेगा। ऑप्शन नंबर सेकंड इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए देखिए हमारा ये क्लास फिफ्थ का है दोस्तों, एनसीईआरटी आप पढ़ेंगे क्लास फिफ्थ में आपको मिलेगा। क्या लिखा गया, पृथ्वी गोल है, वास्तव में पृथ्वी पर ऊपर नीचे कुछ नहीं होता, केवल सापेक्ष होता है। हम भारत के लोग डैश के लोगों के सापेक्ष उल्टे हो सकते हैं। तो हम भारत के लोग अर्जेंटीना के, अर्जेंटीना और ब्राज़ील, आपको एनसीईआरटी किताब मिल जाएगा, के उल्टे हो, हो सकते हैं, उल्टे या हैं या हो सकते हैं। ठीक, चलो 78 नंबर क्वेश्चन देखिए कि मच्छरों के प्रजनन की रोकथाम के लिए ठहरे पानी पर तेल डालने की सलाह दी जाती है, ऐसा इसलिए है क्योंकि, क्योंकि भैया तेल में ऑक्सीजन की आपूर्ति को का, तेल जो है ऑक्सीजन की आपूर्ति को काट देता है, जिसके मच्छरों की लार्वा जो होता है वो पानी में डूब जाता है और वो लार्वा जो है खराब हो जाता है। ठीक, आगे देखिए हमारा 79 नंबर क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा कीट मधुमक्खियों की भांति कॉलोनी बस्ती के साथ नहीं रहता है? तो मकड़ी नहीं रहता और सभी रहते हैं, चींटी रहती हैं, दीमक रहते हैं, ततैया बर्रा रहते हैं, लेकिन हमारा मकड़ी अकेला रहता है। आगे देखिए 80 नंबर क्वेश्चन क्या है, हाँ 80 नंबर क्वेश्चन दिया है, ग्रामीण क्षेत्रों के मकानों के ढांचे वहाँ की जलवायु मौसम की स्थिति से संबंधित होते हैं। वहाँ के गांव के मकानों के लक्षण नीचे दिए गए हैं। चलो मकान के लक्षण दिए गए, आपको बताना है मकान कहाँ पर होते हैं। क्या है, मकान मजबूत बांस के खंभों से बने होते हैं, कोई बात नहीं है। मकान अंदर से भी मकान लकड़ी के ही बने होते हैं। चलो मकान जमीन से 3 से 3.5 मीटर ऊंचाई पर बने होते हैं। मकान की छतें ढालू होती हैं। तो भैया कहीं भी ज़मीन से अगर ऊंचे हो जाएंगे तो हमारा जगह हो जाएगा असम। ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका सही आंसर हो जाएगा। कुडुक, कुडुक कहाँ के लोगों, लोगों की भाषा है दोस्तों? तो कुडुक हमारा झारखंड में एक जनजाति पाई जाती है, तो वहाँ की भाषा हमारे हो जाएगा कुडुक। ठीक, झारखंड, छत्तीसगढ़, बिहार साइड में जो हमारे यहाँ पर जो जनजातियाँ पाई जाती हैं उनकी भाषा हो जाएगी कुडुक। ठीक है, चलो 82 नंबर क्वेश्चन देख लीजिए कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी एक पर्यावरण अध्ययन की विषय वस्तु थीम है? पर्यावरण अध्ययन की थीम दोस्तों कितनी थीमें हैं? छः थीमें हैं। छः थीमों आपको पता होना चाहिए। पहले थीम में है परिवार व मित्र, दूसरे थीम में हमारा भोजन है, तीसरे थीम में हमारा जल है, और चौथे थीम में हमारा क्या है दोस्तों, आवास है। ठीक, और पांचवें थीम में हमारा यात्रा है, और छठवें थीम में हमारा हो जाएगा हम वस्तुएं कैसे बनाते हैं। तो ये छह थीम आपको पता होना चाहिए। तो इन थीम में हमारा क्या है दोस्तों, ये हमारा देखिए भोजन दिया है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं, ये भी नहीं है। छह थीमों को आपको पता होना चाहिए दोस्तों, ये आप लोग याद कर लीजिएगा। पहला थीम क्या हो जाएगा, परिवार व मित्र। दूसरा हमारा हो जाएगा आवास, चाहे चाहे भोजन लीजिए, आवास ले लीजिए, चलिए आवास हमारा हो जाएगा। तीसरा हमारा भोजन, चौथा हमारा जल, पांचवा हमारा यात्रा, छठवां हमारा क्या हो जाएगा, हम वस्तुएं कैसे बनाते हैं। याद कर लीजिएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट, कॉपी में चाहे आप इसको, आप लोग इसको लिख लीजिए। देखिए तिरासी नंबर क्वेश्चन है क्या है, पर्यावरण अध्ययन की विषय वस्तु थीम आधारित उपागम को अपनाने के समर्थन में निम्नलिखित में से कौन सा तर्क सबसे अधिक सशक्त है। देखिए कौन सा तर्क है, <clears throat> ये वाला फर्स्ट वाला ऑप्शन देखिए, यह शिक्षण को अधिक रोचक और गतिविधि आधारित बनाने में मदद करता है, यह अवधारणाओं, मुद्दों और कौशलों के बृहद विस्तार को सम्मिलित करने में मदद करता है, यह विषय सीमाओं को नरम सौम्य बनाने और संपूर्णता का ज्ञान प्राप्त करने में मदद करता है, यह पाठ्य योजनाओं को एक ढांचा प्रदान करने और शिक्षण को अधिक प्रभावी बनाने में मदद करता है। ठीक है, तो क्या करेगा दोस्तों हमारा, क्या करेगा अगर देखा जाए सही सही तो इसका हमारा ऑप्शन नंबर हो जाएगा चार, यह पाठ्य योजनाओं को एक ढांचा प्रदान करने में और शिक्षण को अधिक प्रभावी बनाने में मदद करता है। ठीक, चलो आगे देखते हैं हमारा चौरासी नंबर क्वेश्चन क्या है। लिखा गया है प्राथमिक कक्षाओं में पर्यावरण अध्ययन को सर्वा सीखने सिखाने सीखने में कहानियाँ एक महत्वपूर्ण पहलू हैं। पर्यावरण अध्ययन के कक्षा कक्ष में कहानी सुनाने को शिक्षण कौशल के रूप में सम्मिलित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सबसे कम उपयुक्त कारण है? कौन सा कहानी सुनाने के लिए सबसे कम उपयुक्त कारण क्या है दोस्तों? तो इसका हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा कि कहानियाँ, कहानियों में कहानियों में व्यक्तियों के अनुभव शामिल होते हैं। ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक, आगे देखिए पचासी नंबर क्वेश्चन, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक की विषय वस्तु में, दोस्तों थोड़ा सा वीडियो हम लोग थोड़ा जल्दी ख़त्म करेंगे क्योंकि बहुत लंबा हो जाएगा नहीं तो, तो थोड़ा सा मैनेज करिएगा क्योंकि हम फास्टली थोड़ा चल रहे हैं। ठीक है, देखिए पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक की विषय वस्तु में परिभाषाओं और व्याख्याओं को दूर रखना रखा जाना चाहिए। ठीक है, बिल्कुल सही है। रटकर सीखने को हतोत्साहित करना चाहिए, बिल्कुल सही है। प्रश्न को बच्चों बच्चे को प्रश्न करने के लिए और खोजने का मौका मिलना चाहिए, बिल्कुल सही है। आगे देखिए बच्चे को केवल लिखित जानकारी देना चाहिए, बिल्कुल गलत है। हमारा ऑप्शन नंबर तीन इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखिए छियासी नंबर क्वेश्चन देखिए क्या लिखा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन आकलन प्रक्रियाओं में सबसे कम उपयुक्त है? ठीक है, तो सबसे कम उपयुक्त क्या हो जाएगा इसका, देखिए हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट चार फोर्थ जो है बच्चों को निजी विवरण और व्यक्तिगत पृष्ठपोषण फीडबैक देना हमारा यही जो है ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, ये सबसे कम होगा और सभी जो हमारे हो जाएंगे सबसे अच्छे होते हैं जो है आकलन में। आगे देखिए सतासी नंबर क्वेश्चन क्या है, नीचे दिए गए प्रश्न पढ़िए, नीचे दिए गए प्रश्न को पढ़िए, ध्यान से पढ़िए। क्या आपने अपने घर या स्कूल के आसपास जानवर देखे हैं जिनके छोटे बच्चे हैं? अपने नोटबुक में उनके नाम लिखिए।
<clears throat> इस प्रश्न के माध्यम से किस प्रक्रमण कौशल का आकलन किया जाता है? अब बताइए, इस इसके माध्यम से आपका हो जाता है अवलोकन एवं रिकॉर्डिंग। इसका दोस्तों हम एक वीडियो आपको बताया जो है हमारे यूट्यूब चैनल पर आप जाएंगे मिल जाएगा, जो है पर्यावरण का एक थ्योरी सेशन मिल जाएगा दोस्तों, उसमें आप जाएंगे तो ये वाला वीडियो मिलेगा, बहुत इंपॉर्टेंट, यहाँ से क्वेश्चन बनता है। <clears throat> ठीक है, इसको जा करके आप देख लीजिएगा, इसके बारे में हमने डिटेल वहाँ पर आपको एक्सप्लेन किया है। आगे देखिए, पर्यावरण अध्ययन की अंतः विषयी प्रकृति पर्यावरणीय मुद्दे को डैश द्वारा संबोधित करती है। क्या? ऑप्शन नंबर तीन, विज्ञान, समाज विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा की विषय वस्तु और पद्धति के प्रयोग से। ये हमारा जो है, इसको भी आप जाएंगे देखेंगे, हमारा एक हम जो है इसका थ्योरी सेशन का आप एक क्लास है, उसमें एकदम डिटेल्स इसके बारे में बताया गया है दोस्तों, आप जा करके देख सकते हैं, वीडियो है। ठीक है, चलो आगे देखिए, नवासी नंबर क्वेश्चन हमारा क्या है, कक्षा पाँच ए के शिक्षक एक सवाल देते हैं, क्या देते हैं भैया? पेड़ों के पाँच लाख लाभ लिखिए। चलो, जबकि वी पाँच बी के शिक्षक निम्न सवाल देते हैं, क्या होगा अगर धरती पर कोई पेड़ ना हो, इन सवालों की प्रकृति कैसी है? तो ए मुक्त अंश वाला अभिसारी, एक ए मुक्त अंत वाला अभिसारी और बी वृद्ध अंश वाला अपसारी। ठीक है, अब देखिए अपसारी मीन्स हमारा होता है जिसका अंत खुला होता है। ठीक है, अभिसारी मीन्स जिसका अंत जो है हमारा खुला होता है। तो दोस्तों अब देखिए दूसरा वाला ऑप्शन देख लीजिए, ए मुक्त अंत वाला हमारा अपसारी है, ठीक, और बी देखिए हमारा क्या है कि ए मुक्त अंश वाला अपसारी और बी बद्ध अंश वाला अभिसारी। ठीक है, अब देखिए ए बद्ध अंश वाला अपसारी और बी मुक्त अंश वाला अपसारी, ये हमारा आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि ए का पांच पेड़ों का लाभ मतलब लाभ मतलब छोटा है, उसको जल्दी से आंसर दिया जाएगा। और यहाँ पर देखिए दिया गया है कि अगर धरती पर ना होते तो हमारे क्या हो जाएगा, इसका मुक्त अंश वाला अभिसारी। ठीक है, ये हमारा आंसर सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक, चलिए आगे देखते हैं, हमारा चौथा नंबर लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों पर्यावरण का। क्या है, कक्षा एक में पर्यावरण अध्ययन में शिक्षार्थियों के आकलन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा से सत्य है? कौन सा सत्य है दोस्तों? मौखिक परीक्षाएं, क्योंकि हो सकता है कि बच्चे लिखने में सक्षम ना हो। ड्राइंग, क्योंकि ड्राइंग क्योंकि बच्चों को इसमें आनंद आता है। शिक्षकों को अवलोकन और रिकॉर्डिंग या किसी को ना रोकें को ध्यान में रखते हुए कोई आकलन की आवश्यकता नहीं है। अब बताइए कक्षा एक में पर्यावरण अध्ययन के शिक्षार्थियों को आकलन के बारे में में से कौन सा कथन सत्य है?
ठीक है, तो ड्राइंग इसके बारे में सबसे अच्छा है क्योंकि बच्चों को इसमें आनंद आता है। तो हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा दोस्तों। इसका आंसर बी, देखिए बी तो हमारा हो भी जाएगा। देखिए इसका नंबर, हाँ इसका देखिए यहाँ पर ए हो जाएगा, ए वाला भी हो जाएगा, ठीक है, और बी वाला भी हो जाएगा और सी वाला। इसका नंबर देखिए हमारा ऑप्शन नंबर चार से हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर चार ए बी सी। क्यों क्यों देखिए हमारा क्या हो जाएगा, पहला ए देखो मौखिक पर, मौखिक परीक्षाएं क्योंकि हो सकता है कि बच्चे लिखने में सक्षम ना हो। ड्राइंग क्योंकि, क्योंकि बच्चों को इसमें आनंद आता है, या शिक्षकों का अवलोकन और रिकॉर्डिंग, ऑप्शन नंबर सी। ये हम तीनों मिला, मिला करके दोस्तों हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर हो जाएगा। अब देखिए हम आते हैं क्वेश्चन हमारा करते हैं सेशन पहले हिंदी को। अब देखिए दोस्तों हमारा हिंदी है ये, तो दोस्तों अब हिंदी को हम करते हैं, देखिए हिंदी में हम करते हैं फटाफट का जल्दी जल्दी कर लेते हैं। देखिए क्या है, भाषा सीखने का उद्देश्य क्या है, ठीक है, तो क्या है, प्रत्येक स्थिति में भाषा का प्रयोग कर, कर पाना भाषा सीखने का उद्देश्य होता है, ठीक है। भा बच्चों के भाषाई विकास में समाज का महत्वपूर्ण भूमिका होती है। अभी हम बताए हैं बाल विकास, वो जब आपको सीडीपी पढ़ा रहे थे तो वाइगोत्स्की की होती है। तिरानवे का नंबर क्वेश्चन देखिए, बच्चों में भाषाई विकास समग्रता हो सके इसके लिए उपयुक्त अनुशंसा क्या होगी, भाषा के प्रयोग पर विभिन्न विविध विविध भाषा के विविध प्रयोग विविध अवसरों की। हमारा इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही आंसर हो जाएगा। चलो आगे देखते हैं हमारा चौरानवे नंबर क्वेश्चन। अब देखिए लिखित भाषा का प्रयोग, ठीक है, कहाँ पर होना चाहिए, अपनी अभिव्यक्ति के लिए किया जाना चाहिए दोस्तों। यहाँ पर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, ठीक। चलिए आगे देख लीजिए पंचानवे नंबर क्वेश्चन। पंचानवे नंबर क्वेश्चन क्या है, भाषा की कक्षा, भाषा की कक्षा में भाषाई खेलों का आयोजन आकलन कम का काम करता है, रोचकता और जोश लाता है, अध्यापक अध्यापन को सरल बनाता है, भाषा सीखने की स्वाभाविकता लाता है। इसका ऑप्शन नंबर चार दोस्तों सही आंसर हो जाएगा। आगे देखिए छियानवे नंबर क्वेश्चन क्या है कि कविता कहानियों पर चर्चा करने एवं प्रश्न पूछने का उद्देश्य क्या होता है। तो कहानियों पर चर्चा करने का उद्देश्य क्या होता है कि इस पर कल्पना, देखिए भाषा सीखने, देखिए कल्पनाशीलता का पोषण करना मात्र, ठीक नहीं, भाषा सीखने का आकलन मात्र नहीं, साहित्य के प्रति बच्चों की रुचि जागृत करना सही है। इसका हमारा ऑप्शन नंबर यही सही हो जाएगा, ये भी हमारा गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर थ्री इसका, इसका दोस्तों ऑप्शन नंबर थर्ड इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो आगे देखिए सत्तानवे नंबर क्वेश्चन क्या है कि भाषा का अस्तित्व एवं विकास के बाहर नहीं हो सकता है। किसके बाहर नहीं हो सकता है दोस्तों? साहित्य के बाहर, समाज के बाहर, विद्यालय के बाहर, परिवार के बाहर।
हम्म, तो भैया सबसे पहले तो आपका देखा जाए समाज, इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगर नहीं हो सकता, ठीक है, तो हमारा हो जाएगा परिवार के बाहर, ठीक है, या समाज, इसका दोस्तों समाज के बाहर हो जाएगा। भाषा का जो हमारा अस्तित्व होता है वो अस्तित्व एवं विकास समाज के बाहर नहीं हो सकता है। ठीक, आगे देखिए, आगे देखिए हमारा क्या हो जाएगा। अट्ठानवे नंबर क्वेश्चन क्या है, <clears throat> किसी समावेशी कक्षा में, किसी समावेशी कक्षा में कौन सा कक्षा, किसी समावेशी कक्षा में कौन सा भाषा शिक्षण सिद्धांतों के अनुकूलन है? बच्चे अपने अनुभव के आधार पर भाषा के नियम नहीं बना पाते हैं। भाषा में रहकर, भाषा विद्यालय में रहकर अर्जित की जाती है। व्याकरणों और नियमों का ज्ञान भाषा विकास की गति त्वरित करता है। प्रिंट समृद्ध माहौल भाषा सीखने में मदद, मदद करता है। तो बताइए कौन सा इसमें सही आंसर हो जाएगा। ठीक, अब देखिए इसमें कि बच्चे, यहाँ पर देखिए भाषा विद्यालय में रहकर अर्जित की जा सकती है, बिल्कुल सही है, इसका हमारा ऑप्शन नंबर थर्ड इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए निन्यानवे नंबर क्वेश्चन क्या है, क्या प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों में भाषा विकास, भाषा शिक्षण के संदर्भ में सब कौन सा कथन सही है? ठीक है, अब देखिए कौन सा कथन सही है। इसमें दिया है बच्चे सम, समृद्ध भा, भाषिक परिवेश में सहज रूप से भाषा स्वतः भाषा में सुधार करते हैं, या बच्चों की भाषाई बच्चों बच्चों की भाषाई संकल्पनाओं और विषय के भाषाई परिवेश में विरोधाभासी भाषा सीखने में मदद करता है, या बच्चे भाषा की जटिल और समृद्ध संरचनाओं का ज्ञान विद्यालय में ही अर्जित करते हैं, या चौथा सतत रूप से की जाने वाली टिप्पणियां एवं अनवरत भाषा सीखने में रुचि उत्पन्न करती है। तो इसके लिए हमारा देखा जाए क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर इसका तीन सही हो जाएगा। बच्चे क्या हो जाएगा, भाषा की जटिल और समृद्ध संरचनाओं को विद्यालय में ही अर्जित करते हैं, बिल्कुल सही है भैया। जटिल चीज़ों कहाँ सीखेंगे, विद्यालय में सीखेंगे। आगे देखिए हमारा हंड्रेड नंबर क्वेश्चन क्या है, लिखा गया प्राथमिक स्तर की कक्षा में भिन्न भिन्न प्रांतों के अलग अलग भाषा बोलने वाले बच्चों का नामांकन हुआ। ऐसी स्थिति, ऐसी स्थिति में भाषा की कक्षा में बच्चों के भाषाई विकास के संदर्भ में, ठीक है, तो कई जगह के बच्चे होते हैं, तो क्या होना चाहिए इसको लिए आप क्या करेंगे, अनमोल संसाधन के रूप में इसको उपयोग करेंगे दोस्तों। ठीक है, क्या हो जाएगा भाषा विकास में क्या हो जाएगा, अनमोल संसाधन के रूप में कार्य करें। अवरोध अवरोध ही प्रस्तुत करती है, बहुत बड़ी समस्या आती है, जटिल चुनौती के साम रूप में सामने आती नहीं, इसका हमारा ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, भाषाई विकास के संदर्भ में, क्योंकि जब सभी जगह से भाषाएं जाएंगे उनको आप लोग मिक्स करके दूसरी भाषा को सिखाएंगे तो आपको आसानी से सा हो जाएगा, समझ में आ जाएगा दोस्तों। ठीक है, चलिए आगे देखिए हमारा क्या है, एक सौ एक, एक सौ एक नंबर क्वेश्चन है। पहली कक्षा की भाषा अध्यापिका अपने एक भाषाई विद्यार्थी के भाषाई विकास के संदर्भ में चिंतित है, क्योंकि विद्यार्थी घर पर बात करने, करने के बहुत कम अवसर मिलते हैं, विद्यार्थी को माता पिता की मातृभाषा अलग है, विद्यार्थी के माता पिता की मातृभाषा अलग है, विद्यार्थी अपने साथियों से बहुत झगड़ता है, विद्यार्थी पठन पाठन में रुचि प्रदर्शित नहीं करता है। तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा। इसका आंसर देखिए क्या हो जाएगा हमारा, विद्यार्थी जो है वो पठन पाठन में रुचि नहीं प्रदर्शित करता, तो हमारा ऑप्शन नंबर चार इसका सही हो जाएगा, इसलिए वो भाषा सीख नहीं पा रहा है। आगे देखिए, बच्चों के बोलना सीखने के सीखने के संदर्भ में कौन सा कथन सही है। ठीक है, तो बच्चे के बोलना के लिखने के लिए कौन सा कथन सही है दोस्तों। अब देखिए, कहने सुनने से अधिक अवसर बच्चे को बोलना सरलता से, से, से कहने सुनने के अधिक से अधिक अवसर मिलने पर बच्चे बोलना सरलता से सीखते हैं। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका दोस्तों सही आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, विद्यालय कक्षा में समृद्ध भाषाई परिवेश से तात्पर्य है। चलो क्या तात्पर्य है कि इसका तात्पर्य हमारा हो जाएगा क्या, बोलने सुनने पढ़ने लिखने से अधिक अवसर मिलना, तब बच्चे आराम से सीख ले जाएंगे दोस्तों। ठीक है, आगे देखिए हमारा क्या है, एक सौ चार नंबर क्वेश्चन देख लीजिए कि अपने विद्यार्थियों की भाषा संबंधी क्रमिक विकास का आकलन करने के लिए आपकी निर्भरता मुख्य रूप से निर्भर है। मौखिक कार्य करवाने पर, गृह कार्य, कार्य और उत्तर पुस्तिकाएं करवाने पर, कक्षा कार्य अवलोकन पर, पोर्टफोलियो अवलोकन पर। इसका हमारा आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, आंसर हो जाएगा क्या, पोर्टफोलियो अवलोकन पर। ठीक है, आगे देखिए एक सौ पाँच नंबर क्वेश्चन क्या है कि आपके विद्यार्थी पाठ में आए नवीन अपरिचित शब्दों का अर्थ जान सके, इसके लिए आप क्या करेंगे, शब्द का अर्थ है लिखवाएंगे दोस्तों। इसका आंसर हो जाएगा आपका एक सौ पाँच नंबर का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड। शब्द का अर्थ लिखा करके उसको बताएंगे हाँ इसका आंसर क्या होता है। वैसे हम लोगों का भी लिखाया जाता था, आप लोग भी लिखे होंगे, जानते होंगे। अब देखिए यहाँ पर देखा दिया गया है, नीचे दिए गए गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों को संख्या एक सौ छः से एक सौ चौदह तक नीचे देखिए प्रश्न का उपयुक्त उत्तर वाले विकल्प को चुनिए। चलो चुनो भैया। लिखा गया है, माँ रमेश मीना क्यों रो रही है।
रमेश, मैंने चाटा मारा, मुझे पढ़ने नहीं दे रही थी। माँ, लेकिन तुम इस समय पढ़ क्यों रहे हो? यह कोई पढ़ने का समय है? आजकल क्या आजकल चौबीसों घंटे चौबीस आजकल पढ़ाई चौबीसों घंटे की हो गई है? दिमाग है या मशीन? और क्या पढ़ने के लिए मेरी बहन के लिए बहन को पीटना जरूरी है? रमेश, माँ पढ़ूंगा नहीं तो कक्षा में अव्वल कैसे आऊँगा? मुझे फर्स्ट आना है। तुम तो तुम भी तो यही कहती थी। माँ, हाँ कहती थी, पर तुम हर वक्त खेल खेल खेल, फर्स्ट आना था तो शुरू से पढ़ा होता। अब जब परीक्षाएं सर पर आ गईं तो रटने बैठे हो। तुम क्या समझते हो कि ऐसे रटने से अव्वल आओ आ जाओगे? अरे पढ़ना थोड़ी देर का ही काफ़ी होता है, अगर नियम से मन लगा कर पढ़ो। रमेश, रहने दो माँ, आज मैं खेलने नहीं जाऊंगा, कोई आए तो मना कर देना, अब मुझे पढ़ने दो। अकबर का जन्म अकबर का जन्म अमरकोट में हुआ था, अमरकोट में। माँ, अकबर का जन्म जहाँ भी हुआ हो, तुम्हारा जन्म यहीं हुआ है। मैं तुम्हें रट्टी रट्टू तोता नहीं बनने दूंगी। पढ़ने के समय पढ़ना और खेलने के समय खेलना अच्छा होता है। अब देखो इसको, इसका आंसर देना है, क्या हो जाएगा? रमेश और मीना क्या है? परस्पर भाई बहन है, बिल्कुल सही है। आगे देखिए, रमेश ने मीना की पिटाई क्योंकि भैया पढ़ने नहीं दे रही थी, आंसर हो जाएगा। कक्षा में प्रथम आने के लिए क्या होना आवश्यक है? भैया शुरुआती शुरुआती से नियमित पढ़ाई करना चाहिए। या कोई पढ़ने का समय है? प्रश्न का आशय है या पढ़ने का समय, पढ़ने का एक निश्चित समय होता है दोस्तों। देखिए, यह पढ़ने का समय नहीं है, या यह भी पढ़ने का समय है, यह पढ़ने का कोई समय है, कोई समय है, यह पढ़ने का पढ़, यह पढ़ने का कोई समय नहीं होता। ऑप्शन नंबर इसका कौन सा हो जाएगा? फर्स्ट वाला हो जाएगा, यह पढ़ने का समय नहीं है। ठीक, आगे देखिए हमारा 110 नंबर क्वेश्चन है कि जो शब्द शेष से भिन्न हो उसे छांटिए। प्रथम, अव्वल, फर्स्ट, परीक्षा, परीक्षा हमारा हो जाएगा इसका, नहीं तो इसका मतलब क्या होता है? फर्स्ट होता है, तो परीक्षा हमारा इसका गलत हो जाएगा। आगे देखो भैया हमारा 111 नंबर क्वेश्चन, हाँ, कौन सा विशेषण रमेश के लिए उपयुक्त हुआ है? ठीक है, तो रट्टू तोता बताया गया है, चौथा ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। पर तुम आज का भाव, पर तुम का भाव, पर तुम पढ़ते, पर तुम पढ़ते ही रहे, पर तुमने ध्यान नहीं दिया, पर तुमने रटना ही सीखा है, पर तुमने छोड़ दिया है। ठीक है, तो इसका पर तुम का भाव क्या हो जाएगा बताइए? तो पर तुम का भाव होगा पर तुमने पढ़ना छोड़ दिया। ठीक है, ऑप्शन नंबर कौन सा इसका सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर इसका चार सही हो जाएगा। ठीक, अकबर का जन्म कहाँ हुआ था? अकबर का जन्म हुआ था अमरकोट में, आप लोग कहानी पढ़े होंगे, अभी आंसर पता है। बहुत निकट आना मतलब सर पर आना, ठीक है, पास आना नहीं, सर पर आना दोस्तों हो जाएगा इसका, सर पर आना। ठीक, इसका हो जाएगा बहुत निकट का मतलब क्या हो जाएगा? सर पर आना। ठीक, चलो आगे देखिए क्या है भैया, आपको 115 से लेकर एक सौ, 120 तक आंसर देना है, इसको आपको पढ़ना है। लिखा गया है, जीवन के इस मोड़ पर कुछ भी कहा जाता नहीं, अंधेरे की ड्योढ़ी पर शब्दों के पहरे हैं।
हंसने को हंसते हैं, जीनों को जीते हैं, साधन सुभीतों में ज़्यादा ही रीते हैं। बाहर से हरे भरे भीतर गांव मगर गहरे हैं, सबके लिए गूंगे हैं, अपने लिए बहरे हैं। अब देखिए 115 नंबर का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है, कुछ भी कहा जाता नहीं ऐसा क्यों। ठीक है, अब देखिए कुछ भी कहा जाता नहीं ऐसा क्यों, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा भैया, बंधन और बेबसी के कारण, गूंगा होने के कारण, भीतर के घाव के कारण, साधन सुविधाओं के अभाव के कारण। तो बंधन और बेबसी के कारण कुछ नहीं कहा जाता है। ठीक है, अब देखिए आगे 116 नंबर, कविता की पंक्तियों का में मुख्यतः बात की गई है। ठीक है, तो कविता की पंक्तियों में मुख्यतः बात किया किया गया है कुछ भी ना कह, कह पाने की व्यवस्था की। रीते का भाव है, रीते का भाव क्या हो जाएगा दोस्तों, रीते का भाव हो जाएगा यहाँ पर खालीपन का। ठीक है, खालीपन का रीते का भाव। चलिए आगे देख लेते हैं, हम फटाफट खत्म कर लेते हैं दोस्तों, बहुत लंबा वीडियो हो गया है। कविता की पंक्तियों के आधार पर कहा कहा जा सकता है कि क्या घाव कब कब के घाव कब के घाव के गहरे होने से दुखी है, कब घाव के गहरे होने के होने से दुखी है, कब के जीवन में में बहुत अभाव है, कभी कुछ भी करने की स्थिति में नहीं है, कभी कुछ भी कहने या सुन पाने की स्थिति में नहीं है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा भैया, <clears throat> इसका आंसर क्या हो जाएगा बताइए। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, अब देखिए इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ये, कभी कभी घावों के गहरे, कभी घावों के गहरे होने से दुखी। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका, फर्स्ट हमारा सही आंसर हो जाएगा। चलो भैया दो क्वेश्चन और बचा है, इसको कंप्लीट कर लेते हैं। ड्योढ़ी का अर्थ है, ड्योढ़ी का अर्थ क्या हो जाएगा आपका, हो जाएगा दरवाजा। ठीक है, जीवन के ड्योढ़ी मतलब जीवन के दरवाजे पर भीतर का घाव जो है मतलब क्या हो जाएगा इसका कि हृदय की पीड़ा। ठीक है, तो दोस्तों ये हमारे हिंदी के टोटल क्वेश्चन हो गए कंप्लीट। दोस्तों अब हम कंप्लीट करने वाले हैं आपका इंग्लिश का क्वेश्चन। दोस्तों लेकिन इंग्लिश का क्वेश्चन हम नहीं कंप्लीट करेंगे क्योंकि ऑलरेडी ये वीडियो लगभग लगभग आपका डेढ़ घंटे का हो गया है। ठीक है, तो हम नहीं सोचते हैं कि वीडियो आपका अब इंग्लिश कंप्लीट करेंगे तो लगभग दो घंटे का हो जाएगा, तो वीडियो आपका बहुत लंबा हो जाएगा। तो इंग्लिश को हम किसी दूसरे सेशन में कंप्लीट कर लेंगे दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर इसका PDF आप लोग चाहते हैं तो इसका PDF आपको यहाँ पर मिल जाएगा, Telegram channel पर मिल जाएगा। आप लोग जा करके Study Technique 95 सर्च कर लेंगे, Telegram channel पर वहाँ मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको लिंक प्रोवाइड कर करा दिया जाएगा। और इसका कमेंट बॉक्स में जाएंगे तो पहला कमेंट जो होगा इस चैनल के नाम से वहाँ पर आपको मिल जाएगा। और दोस्तों आप लोग अगर लाइक नहीं करते हो वीडियो को, दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। अगर यहाँ तक आप देखते हुए आए हो तो वीडियो को लाइक कर देना। और आप लोग शेयर नहीं करते हो दोस्तों, शेयर कर देना। और कोई भी क्वेश्चन अगर आपको गलत लगे, कहीं से कोई लगे कोई क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन गलत हो गया हो तो आप लोग इस नंबर पर हमको मैसेज कर दीजिए, ठीक है। उस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट लेके ले करके हाँ आप लोग हमको इस नंबर पर मैसेज कर दीजिए। क्या बयासी निन्यानवे छप्पन सत्तर तैंतीस पर आप लोग व्हाट्सएप कर देंगे तो हम आपको रिप्लाई करेंगे कि हाँ उस क्वेश्चन, वो क्वेश्चन गलत है या सही है, ठीक है। इस पर आप लोग ज़रूर हमको मैसेज कर दीजिए, तो आपको हम रिप्लाई कर देंगे ये क्वेश्चन कैसे हमने इसको ऑप्शन को टिक किया है, ठीक। तो दोस्तों आप अगर पढ़ाई नहीं करते हो भैया, पढ़ाई तो जारी रखिए, ठीक है, पढ़ाई जारी रखिए, नहीं तो भैया पढ़ाई नहीं करेंगे तो नौकरी नहीं मिलेगी, नौकरी नहीं मिलेगी तो घर नहीं बसेगा, तो सब कुछ भैया अधूरा अधूरा हो जाएगा। ऐसे पढ़ाई करते करते यूपी में हो गए हैं तो अगर भैया बूढ़े होते चले जा रहे हैं, कोई पता नहीं है, ठीक है। तो मेहनत करते रहिए भैया, पढ़ाई करते रहिए। मिलते हैं दोस्तों इन्हीं सबके साथ नई वीडियो में। दोस्तों वीडियो को शेयर ज़रूर कर दिया करिए, आप लोग शेयर नहीं करते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।